स्वागत है आप सभी का अनअकैडमी के let's crack UPSC CSE Hindi के चैनल पर। सभी को गुड इवनिंग हमारी तरफ से। क्लास प्रारंभ होने से पूर्व आप लोगों को एक सूचना से अवगत करा दूं। हम लोग आज की क्लास में भारतीय संविधान यानी भारतीय राज्य व्यवस्था और शासन का अध्ययन प्रारंभ करेंगे। इस परिप्रेक्ष्य में आज की जो क्लास होगी वो पहली क्लास होगी, एक तरीके से आप लोगों की डेमो क्लास है। आज की क्लास में हम लोग जो भारत के संवैधानिक सुधारों की स्थिति है, जो प्रारंभिक स्थिति है, जहां से भारत का संवैधानिक सुधार प्रारंभ हुआ, 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट से अध्ययन करना प्रारंभ करेंगे और 1947 के भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम तक अध्ययन करेंगे। हालांकि ये आज के क्लास में तो पूरी तरीके से संभव नहीं हो पाएगा, इसमें करीब 2-3 क्लास होगी। ध्यान आपको ये रखना है कि ये भारतीय राज्य व्यवस्था में भी शामिल है और भारतीय इतिहास के आधुनिक भारतीय इतिहास में भी शामिल है यह पार्ट। तो ये जो मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा ये राज्य व्यवस्था का टॉपिक तो है, लेकिन इसका जो दृष्टिकोण होगा वो एक तरीके से इतिहास का होगा। मतलब विस्तृत रूप से, काफी गहराई से, काफी डीपली, काफी बेसिक से हम लोग इसका अध्ययन करेंगे कि आपको कहीं भी जिंदगी में भारत के संवैधानिक सुधारों को पढ़ना ना पड़े। आप लोगों को खुद ही फील होगा, आप लोग स्वयं परखिएगा, स्वयं जांचिएगा और बताइएगा भी आप लोग कमेंट करके। हालांकि इस क्लास के आरंभ होने से पहले हम लोग अनअकैडमी के बारे में कुछ आधारभूत बातों को जानते हैं। तो स्वागत है आप सभी का। अनअकैडमी देश का सबसे बड़ा ऑनलाइन का प्लेटफॉर्म है। यहाँ पे सब्सक्रिप्शंस लेने पे आप लोगों को चार आधारभूत सुविधाएं मिलती हैं। यहाँ पे आपको डेली लाइव क्लासेस की सुविधा मिलती है। इसके अलावा यहाँ पे आपको स्ट्रक्चर्ड शेड्यूल और कोर्सेज मिलता है। इसके अलावा लाइव टेस्ट और क्विज की सुविधा है। यहाँ पे आपको वीडियो का अनलिमिटेड एक्सेस भी मिलता है। यहाँ पे सब्सक्रिप्शंस लेने पे देश के जो बड़े-बड़े विशेषज्ञ हैं, एक्सपर्ट हैं, उनका आप लोगों को मार्गदर्शन मिलेगा। मैं भी इसी में शामिल हूं, तो हमारा भी निरंतर आप लोगों को मार्गदर्शन मिलता रहेगा। इसके अलावा <clears throat> यहाँ पे यूपीएससी के सामान्य अध्ययन से संबंधित दो प्रकार का सब्सक्रिप्शंस है, एक प्लस कोर्स से संबंधित है, एक आइकॉनिक कोर्स से संबंधित है। तो ये प्लस कोर्स आप लोगों को छः महीने, बारह महीने, चौबीस महीने और छत्तीस महीने के रूप में मिल रहा है। यहाँ पे आप लोग सब्सक्रिप्शंस लेते समय हमारे रेफरल कोड SANJEEV का प्रयोग करें, इसे अप्लाई करेंगे तो इस फीस में आपको 10% की कटौती मिलेगी। इसी प्रकार से आइकॉनिक कोर्स है, 12 महीने, 24 महीने और 36 महीने के रूप में है। इसमें भी आप लोग हमारे रेफरल कोड SANJEEV का प्रयोग करें, इसे अप्लाई करें। यहाँ पे भी जो फीस मेंशन है इसमें भी आपको 10% फीस में छूट मिलेगी। इसके अलावा अनअकैडमी का ऑप्शनल सब्सक्रिप्शंस भी आप लोगों के बीच में मौजूद है। ऑप्शनल सब्सक्रिप्शंस भी है और एक तरीके से सामान्य अध्ययन का भी सब्सक्रिप्शंस है, लेकिन ये ऑप्शन का है, ऑप्शनल पेपर का है। ये एक महीने, छः महीने, बारह महीने, चौबीस महीने, छत्तीस महीने के रूप में मौजूद है। यहाँ पे भी हमारे रेफरल कोड SANJEEV का प्रयोग करें, इसमें भी आपको 10% फीस में छूट मिलेगी। इसके अलावा इसी तरीके से अनअकैडमी ने आप लोगों के बीच में आ, सामान्य अध्ययन और ऑप्शनल पेपर का कंबाइंड कोर्स भी रखा है। ये 12 महीने, 24 महीने और 36 महीने के रूप में है। इसमें भी आप लोग हमारे रेफरल कोड का प्रयोग करें। ऐसा करने पे इसमें भी जो फीस अंकित है वहां पे भी आपको 10% फीस में छूट मिलेगी। ये अनअकैडमी का जो सामान्य अध्ययन का प्लस कोर्स है और आइकॉनिक कोर्स है, इसकी खास बात यह है कि यहाँ पे आपको लाइव क्लासेस मिलेगा, वीकली टेस्ट मिलेगा, अनलिमिटेड एक्सेस मिलेगा, स्टडी प्लानर आपको मिलेगा, पर्सनल गाइडेंस भी आपका लिया जाएगा, टेस्ट एनालिसिस भी है, इसके अलावा स्टडी मटेरियल भी आपको मिलेगा। तो खास करके जो आइकॉनिक कोर्स है वो प्लस कोर्स है, काफी आधारभूत कोर्स है। इसके अलावा अनअकैडमी ने यूपीएससी की परीक्षा से संबंधित 31 मार्च को कई न्यूली बैचों को प्रारंभ किया अपने यहाँ। ये कंप्लीट वन ईयर का बैच है, टू ईयर का बैच है, एनसीईआरटी का स्पेशल बैच है, इसको आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा दिन अभी नहीं हुआ है, ये फ्रेश बैचेज हैं। इसके अलावा अनअकैडमी कॉम्बैट सीरीज का आयोजन करती है और इस बार की जो कॉम्बैट सीरीज है वह संडे को है और कल ही है, यानी सुबह 11 बजे से है। तो इसमें आप लोग शामिल हो सकते हैं, इसमें भागीदारी आप लोग कर सकते हैं। अब हम लोग भारतीय रज्यव्यस्था और शासन से अध्ययन करेंगे भारतीय राज्यव्यवस्था का।
ये आज की जो क्लास है आप लोगों के बीच में, ये पहली क्लास है भारतीय राज्य व्यवस्था से संबंधित। आप लोग शेयर कर लीजिए इस क्लास को, लाइक भी करते रहिए। शुरुआत करते हैं हम लोग, बढ़िया से पढ़ेंगे, बेसिक से पढ़ेंगे कि आपको कभी भी अगर स्टेट कमीशन का एग्जाम दें या यूपीएससी का एग्जाम दें या कोई भी एग्जाम दें तो एक भी प्रश्न आपका ना छूटे। और मैं ये वादा करता हूं कि एक भी प्रश्न आपको आज छूटेगा नहीं। तो तैयार हो जाइए आप लोग। स्वागत है आप सभी का, लाइक भी करते रहें क्लास को, शेयर भी कर लें आप लोग क्लास। स्वागत है पूर्ण रूप से आप सभी का, सभी को हमारी तरफ से गुड इवनिंग। चलिए शुरुआत करते हैं हम लोग, शुरुआत करते हैं हम लोग। ध्यानपूर्वक पढ़ना है, बिल्कुल बेसिक से हम लोग पढ़ेंगे, बिल्कुल बेसिक से हम लोग इसका अध्ययन प्रारंभ करेंगे। ध्यान रखिएगा आप लोग, एक भी प्रश्न आपका छूटेगा नहीं। बस आप लोग क्लास को शेयर कर लीजिए एक बार, सभी लोग क्लास को शेयर कर लें अपने ग्रुप्स वगैरह में। चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं। जानते हैं सबसे पहले कि हम लोग क्या पढ़ेंगे। सबसे पहले हम लोग यह जानते हैं कि क्या पढ़ेंगे, तो ध्यानपूर्वक देखिएगा। भारत का संवैधानिक विकास यहाँ पे टाइटल है। क्या टाइटल है? भारत का संवैधानिक विकास। भारत का संवैधानिक विकास तो इसे कहते ही हैं, और इसे कंपनी का संवैधानिक विकास भी कहते हैं। इसे ब्रिटिश सरकार के क्राउन द्वारा भारत में जो संवैधानिक सुधार किया गया, तो क्राउन का भी संवैधानिक सुधार भी कहते हैं। अब देखो, भारतीय राज्य व्यवस्था और शासन में मुख्यतया जो भी टीचर संवैधानिक सुधारों को पढ़ाते हैं वो केवल 1935 के भारत सरकार अधिनियम को पढ़ाते हैं और उन्नीस सौ सैंतालीस के भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम, भारत की संविधान सभा का गठन हुआ, प्रारूप समिति का गठन हुआ, संविधान बना, संविधान कितने दिनों में बना ये बताया आपको, और उसके बाद में सीधे भारतीय संविधान के प्रस्तावना पे आ जाते हैं। तो ये व्यापक रूप से हमारी समझ में नहीं आता, बेसिक रूप से हमारी समझ में नहीं आता। आप लोग ध्यान ये भी रखिएगा कि जब मैं इतिहास आप लोगों के बीच में पढ़ाऊंगा तो वहां पे संवैधानिक विकास को नहीं पढ़ाऊंगा, क्योंकि वहां पे भी यही चीज है आप लोगों के सामने जो आज आपके सामने रहेगी। तो आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लें, Unacademy history by Sanjeev Pandey के नाम से सर्च कर लें, उसको ज्वाइन कर लें। लास्ट में यहाँ पे लिंक भी दिया हुआ है टेलीग्राम चैनल का, ये पीडीएफ इसी रूप में आपको मिल जाएगा। जिस तरीके से ज्योग्राफी का पीडीएफ हमने सेंड कर दिया है, हमारी टीम ने सेंड कर दिया, आप लोगों को मिल गया होगा ज्योग्राफी का पीडीएफ, जो दो लेक्चर हुआ है पूरी तरीके से पीडीएफ मिल गया। इसका भी पीडीएफ इसी तरीके से आपको मिल जाएगा, इसी फॉर्मेट में मिल जाएगा, कोई भी बदलाव इसमें नहीं किया जाएगा।
तो आइए देखते हैं कि भारत का जो संवैधानिक विकास है इसमें हम लोग किन पक्षों का अध्ययन करेंगे, किन किन खंडों का अध्ययन करेंगे, किन किन बातों का अध्ययन करेंगे। ध्यान दीजिएगा, बहुत गहराई से हमें अध्ययन करना है इसका। तो सबसे पहले ये जो भारत का संवैधानिक विकास है इसको हम लोग दो भागों में बांट लेते हैं। जो ये भारत का संवैधानिक विकास है इसको हम लोग दो भागों में बांट लेते हैं। इसमें आप लोग देखेंगे तो एक तरफ लिखा हुआ है कंपनी के अंतर्गत संवैधानिक विकास और दूसरी तरफ लिखा हुआ है ब्रिटिश क्राउन के अंतर्गत संवैधानिक विकास, यानी दो संस्थाओं के तहत भारत में संवैधानिक विकास किया गया था। एक तो इसमें ईस्ट इंडिया कंपनी है और दूसरा ब्रिटिश ताज है, यानी ब्रिटिश क्राउन है, यानी ब्रिटिश प्रधानमंत्री या ब्रिटिश महारानी या ब्रिटिश महाराजा है। अब ये कंपनी के अंतर्गत जो संवैधानिक विकास है वह कई संवैधानिक विकास है। इसकी शुरुआत होती है 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट से। तो 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट का हम लोग कई खंडों में अध्ययन करेंगे, देखेंगे किसे कहते हैं 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट, क्यों बना 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट। और एक बात मैं और आपको बता दे रहा हूं, अगर ध्यान से पढ़ेंगे तो मुख्य परीक्षा में भी यहां से आपको प्रश्न मिलता है और मुख्य परीक्षा के लिए भी आपको कहीं भी भागने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इसका जो दृष्टिकोण है हमारा वो वही दृष्टिकोण है, चाहे प्रारंभिक परीक्षा हो चाहे मुख्य परीक्षा हो, दोनों परीक्षा के लिए उपयोगी होगा। मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे कि कैसे मुख्य परीक्षा में प्रश्न बनाए, कैसे प्रारंभिक परीक्षा में प्रश्न बनाए। तो यहाँ पे कई खंडों के अंतर्गत इस 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट का अध्ययन करेंगे। उसके बाद में 1781 का चार्टर एक्ट आ जाता है आपके सामने। 1781 का जो चार्टर एक्ट है उसे एक्ट ऑफ सेटलमेंट भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है एक्ट ऑफ सेटलमेंट? और इसी 1781 को बंगाल का जुडिकेचर अधिनियम भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है बंगाल का जुडिकेचर अधिनियम? जो बीपीएससी की परीक्षा में कई बार यहीं से प्रश्न पूछा गया कि किसको बंगाल का जुडिकेचर अधिनियम कहा जाता है, तो ये 1781 का चार्टर एक्ट है, इसी को कहा जाता है। बीपीएससी में यह प्रश्न पूछा है तो उनके लिए भी लाभकारी होगा जो स्टेट कमीशन की परीक्षाएं देते हैं। इसके बाद में सत्रह का पिट्स इंडिया एक्ट आता है। क्यों कहा गया इसे पिट्स इंडिया एक्ट, क्या है इसमें प्रावधान, क्या है इसकी विशेषता, और विशेषताओं में जो बातें हैं उसके कमजोर पक्ष क्या हैं, इसको भी हम लोग पढ़ेंगे। इसके अलावा 1786 का चार्टर एक्ट है, इसी कंपनी के अंतर्गत यह आ रहा है। सत्रह का चार्टर एक्ट है, 1813 का चार्टर एक्ट है। कुछ मामलों में ये जो 1813 का चार्टर एक्ट है यह भारत के संवैधानिक सुधारों के परिप्रेक्ष्य में काफी अलग है, टर्निंग पॉइंट के रूप में है। कैसे, मैं आपको आज बताऊंगा। इसके अलावा 1833 का चार्टर एक्ट है। जो 1833 का चार्टर एक्ट है इससे ब्रिटिश सरकार ने भारत में कई प्रकार की कुरीतियों को खत्म किया था।
काफी परोपकारी काम करने का प्रयास किया था, लोकोपकारी काम करने का प्रयास किया था। क्यों आखिर ब्रिटिश सरकार या कंपनी इतनी उदार बन रही है भारत के परिप्रेक्ष्य में? क्योंकि ब्रिटेन में ईस्ट इंडिया कंपनी की और ब्रिटिश सरकार की आलोचना होने लगी थी। तो कौन आलोचना कर रहा था? क्या भारत के लोग आलोचना कर रहे थे या ब्रिटिशर्स भी ब्रिटिश सरकार की आलोचना कर रहे थे? तो ये बात सही है, क्योंकि जो बेंथमवादी दार्शनिक हैं, जो उपयोगितावादी दार्शनिक हैं, वो ब्रिटिश सरकार की आलोचना कर रहे थे। वो कह रहे थे कि कंपनी भारत में जो काम कर रही है वो काफी असंगत काम कर रही है, वो काफी अनैतिक काम कर रही है, तो कंपनी को क्यों ना खत्म किया जाए, क्योंकि उससे ब्रिटिश सरकार की पूरे विश्व में आलोचना हो रही है। तो समझिएगा, बहुत बेसिक से समझेंगे हम लोग। उसके बाद में समय आता है अठारह सौ तिरपन का, और अठारह सौ तिरपन का चार्टर एक्ट इसलिए अलग है क्योंकि इस चार्टर एक्ट के माध्यम से ब्रिटिश सरकार पहली बार एक हिदायत देती है ईस्ट इंडिया कंपनी को कि देखिए आप संभल जाइए, नहीं तो आपकी व्यापारिक स्थिति को भारत में हम कभी भी समाप्त कर देते हैं, कभी भी समाप्त कर सकते हैं। यानी चेतावनी दी गई, अभी तक चेतावनी नहीं दी गई थी, लेकिन अब चेतावनी दी गई। तो चेतावनी किसके प्रभाव के अंतर्गत अंतर्गत दी गई, हम लोग इसको पढ़ेंगे। इसके अलावा ब्रिटिश सरकार के अंतर्गत जो सुधार हैं उसको हम लोग देखेंगे। तो ब्रिटिश सरकार के अंतर्गत जो सुधार हैं, आप लोगों ने देखा था कि अठारह सौ सत्तावन में फिर हम लोगों ने विद्रोह कर दिया, जिसको अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के नाम से जाना गया, और इससे पूरे विश्व में ब्रिटिश सरकार की आलोचना हुई। ब्रिटिश सरकार की इस विद्रोह ने जड़ें तक हिला दी। हम लोगों ने विद्रोह ही इसीलिए किया था कि हम ब्रिटिशर्स को भारत से भगा दें, मूल मकसद यही था हमारा। लेकिन ऐसा हुआ नहीं। ऐसा हुआ क्या? ऐसा नहीं हुआ, हम नहीं भगा पाए ब्रिटिशर्स को भारत से। लेकिन यहां पे कई प्रकार का परिवर्तन आता है अठारह सौ अट्ठावन में। अठारह सौ अट्ठावन में जब विद्रोह पे कब्जा कर लिया ब्रिटिश सरकार ने, तो एक संवैधानिक सुधार अधिनियम लाया और इस अधिनियम के माध्यम से भारत में कंपनी के शासन को समाप्त कर दिया गया। अब ब्रिटिश सरकार ने, ब्रिटिश क्राउन ने भारत का शासन अपने हाथों में ले लिया। क्या क्या व्यवस्थाएं हैं अठारह सौ अट्ठावन के अधिनियम में, इसको हम लोग देखेंगे। इसके बाद में अठारह सौ इकसठ का भारतीय परिषद अधिनियम, इंडिया काउंसिल एक्ट आया। क्या है इंडिया काउंसिल एक्ट? इसमें भारतीय परिषदों के परिप्रेक्ष्य में क्या-क्या नीतियां लागू की गईं, क्या विशेषताएं हैं इस परिषद अधिनियम की, हम लोग देखेंगे। इसके अलावा अठारह सौ बानबे का भारत परिषद अधिनियम है। कुछ कमियां रह गई थी अठारह सौ इकसठ के भारत परिषद अधिनियम में, इसीलिए अठारह सौ बानबे में ब्रिटिश सरकार ने, ब्रिटिश ताज ने, ब्रिटिश क्राउन ने एक संवैधानिक सुधार अधिनियम लाया। इसके बाद में वर्ष 1909 का मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम लाया।
मार्ले कौन है, मिंटो कौन है, हम लोग देखेंगे दोनों को अलग अलग। क्या है इस मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम में? ये सुधार अधिनियम ऐसे समय में आ रहा है जिस समय भारत में क्रांतिकारी गतिविधियां काफी बढ़ गई। तो क्रांतिकारी गतिविधियों पर नियंत्रण लगाने के लिए इसको लाया, लेकिन इसमें क्या क्या व्यवस्था थी इसको हम लोग पढ़ेंगे। उसके बाद में 1919 का भारत सरकार अधिनियम आपके सामने आया। इसको मांटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार अधिनियम भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है हम लोग पढ़ेंगे इसमें। इसके बाद में अंतिम बड़ा सुधार अधिनियम जो आया वो 1935 में आया। कब आया? 1935 में आया। 1935 का जो भारत सरकार अधिनियम है, भारतीय संविधान में सबसे ज्यादा प्रावधान यहीं से लिए गए थे। इसके अलावा जब संविधान सभा बनी तो संविधान सभा के विशेषज्ञों ने जो विश्व का संविधान है करीब करीब 60 देशों के संविधानों का गहराई से अध्ययन किया। इसमें अमेरिका है, फ्रांस है, ऑस्ट्रेलिया है, ब्रिटेन है, जर्मनी है, अफ्रीका है। खास करके इन इन देशों के संविधान में जो अच्छी अच्छी बातें थीं और भारतीय परिस्थितियों के हिसाब से उसके अनुकूल बैठती थीं, उसको ग्रहण कर लिया। इसीलिए संवैधानिक विशेषज्ञों ने जो भारत का संविधान है उसे उधारी का थैला कहा है। क्या कहा है? उधारी का थैला कहा है। मुख्य परीक्षा में यह प्रश्न पूछा है। तो इसमें क्या क्या खास खास बातें हैं इसको हम लोग पढ़ेंगे। उसके बाद में उन्नीस सौ सैंतालीस का भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम है। आप लोगों ने देखा होगा कि उन्नीस सौ सैंतालीस का जो भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम है यह ब्रिटिश संसद में जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में पास कर दिया गया। और जब पास कर दिया गया तो इस स्वतंत्रता अधिनियम के द्वारा भारत का नहीं हिंदुस्तान का दो भागों में बंटवारा कर दिया गया, भारत में और पाकिस्तान में। 14 अगस्त को पाकिस्तान अपना स्वतंत्रता दिवस मनाता है और 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हम लोग बनाते हैं। इसी अधिनियम के अनुसार जो पाकिस्तान है उसके पहले प्रधानमंत्री कौन बने थे, कोई बता सकता है? पाकिस्तान के पहले प्रधानमंत्री कौन बने थे? लियाकत अली बने थे। और पहले गवर्नर जनरल कौन बने थे? मोहम्मद अली जिन्ना बने थे। उसी तरीके से भारत में आप लोग देखेंगे तो पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी बने थे और स्वतंत्र भारत का जो पहला गवर्नर जनरल बना था वो लॉर्ड माउंटबेटन बना था। ठीक, तो चलिए आगे बढ़ते हैं, इन्हीं पक्षों का हम लोग अध्ययन करेंगे। ये पीडीएफ आपको मिल जाएगा। अब हम लोग पहुंचते हैं 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट पे। 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट पे।
सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट पे हम लोग पहुंचते हैं और इसका अध्ययन हम लोग प्रारंभ करेंगे। हाँ, लियाकत अली, सही बताया महेंद्र, सही बताया, सही बताया, बिल्कुल सही बताया। सब लोग लाइक भी करते रहिए भाई क्लास को। और कहीं भी समझ में नहीं आता है, एक बिंदु भी समझ में नहीं आता है, तुरंत पूछिए, देर मत कीजिए आप, आपको तुरंत उत्तर मिलेगा हमारी क्लास में, निश्चिंत रहिए, तुरंत उत्तर आपको मिलेगा। हो सकता है कि मैं देख ना पाऊं चैट, वो बात दूसरी है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट पढ़ेंगे। अब सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट का अध्ययन करने से पूर्व हम लोगों को ये जान लेना बेहद जरूरी है, क्योंकि किताबों में आप लोग पढ़ेंगे, एनसीईआरटी में आप लोग पढ़ेंगे, पढ़ तो लेंगे, प्रश्न भी आपको वहां से मिलेगा, लेकिन समझ में नहीं आएगा। कई बार पढ़ने पे आपके समझ में आएगा, लेकिन क्लास में अगर दो सौ प्रतिशत आप लोग उपस्थित हैं तो इसके अलावा जिंदगी में आपको कभी कोई क्लास नहीं करनी पड़ेगी, आपको समय नहीं देना पड़ेगा, क्योंकि इसमें मुझे महारत हासिल है, आप लोग खुद फील करेंगे अभी। तो ये जान लेना बेहद जरूरी है कि सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट में हम लोग किन किन पक्षों का अध्ययन करेंगे, यानी किन किन बातों का अध्ययन करेंगे। तो सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट को हम लोग कई भागों में बांट लेते हैं। सबसे पहले एक खंड में हम लोग ये जानेंगे कि सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट का मतलब क्या है, इसका सामान्य परिचय या इसका आधार भी हम लोग देखेंगे, कैसे इसका निर्माण हुआ ये भी हम लोग इसी खंड में देखेंगे। फिर दूसरे खंड में आखिर जब सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट बन गया, जैसे भोजन बन गया तो अब भोजन की विशेषता क्या है, तो रेगुलेटिंग एक्ट बन गया तो इसकी विशेषता क्या है भाई, भोजन खट्टा है या मीठा है, या ज्यादा मीठा है या ज्यादा खट्टा है या ज्यादा अच्छा है, तो उसकी विशेषताओं के रूप में हम लोग इसमें देखेंगे। इसके बाद में इसका जो तीसरा खंड है, तीसरे खंड के अंतर्गत हम लोग जानेंगे कि आखिर जो ये रेगुलेटिंग एक्ट आया इसका महत्व क्या है, वर्तमान के परिप्रेक्ष्य में क्या महत्व है, यानी इसकी उपयोगिता क्या है। इसके अलावा हम लोग इसकी समीक्षा भी करेंगे। यूपीएससी मुख्य परीक्षा में जो प्रश्न पूछता है मैं आपको दिखा देता हूं, आपसे पूछ लेगा कि सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट का निर्माण किन पृष्ठभूमियों में हुआ और इसकी समीक्षा कीजिए, बस। और ये प्रश्न आपको हलवा की तरीके से आज मैं कराऊंगा आप लोगों के बीच में, समझ रहे हो ना। दूसरा प्रश्न मुख्य परीक्षा में पूछ सकता है कि सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट का निर्माण किन पृष्ठभूमियों में हुआ, इसकी मुख्य मुख्य विशेषताओं को बताइए।
अच्छा, विशेषताओं की जगह पे दो शब्दों का और प्रयोग कर सकता है वो। विशेषता की जगह पर दो शब्दों का प्रयोग कर सकता है। एक शब्द यहाँ पे उपबंध दे सकता है, कह सकता है वो कि 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में कौन-कौन से उपबंध हैं। एक शब्द और दे सकता है आप लोगों को, यहाँ पे कह सकता है कि 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में कौन-कौन से प्रावधान हैं, ये भी दे सकता है आप लोगों को। तो चाहे प्रारंभिक परीक्षा के दृष्टिकोण से हो, चाहे मुख्य परीक्षा के दृष्टिकोण से हो, सब कवर होगा, 200% कवर होगा। ये जितनी भी विशेषताएं हैं ये सब प्रारंभिक परीक्षा में पूछी गई हैं, अभी मैं आपको बताऊंगा। अब ये जो विशेषताएं हैं, विशेषताओं का हम लोग कई खंडों में अध्ययन करेंगे। देखिए यहाँ पे सारे खंड लिखे हुए हैं, बिल्कुल लाइन से, यही पीडीएफ आपको मिलेगा, बहुत आसान हो जाएगा आप लोगों को अध्ययन करना। इसमें कंपनी का प्रशासनिक ढांचा क्या है, इसमें गवर्नर जनरल और उसकी परिषद क्या है, इसमें कलकत्ता का सर्वोच्च न्यायालय क्या है, इसके अलावा कलकत्ता, बंबई और मद्रास की प्रेसिडेंसी व्यवस्था क्या है, इसी का हम लोग अध्ययन करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम लोग। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे यह देखेंगे कि किन पृष्ठभूमियों में इस 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट का निर्माण हुआ। तो थोड़ा सा तैयार हो जाइए। किन पृष्ठभूमियों में 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट का निर्माण हुआ, और हम लोग ये जानेंगे कि 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट क्या है। तो ध्यानपूर्वक आप लोग पढ़िएगा, कुछ भी समझ में नहीं आएगा, थोड़ा सा धैर्य रखिएगा, तुरंत आप लोग पूछिएगा। आप लोगों ने देखा है, आधुनिक भारत के इतिहास में पढ़ा है कि तिथि है 23 जून की। कौन सी तिथि है? 23 जून सत्रह सौ सत्तावन की तिथि है। बिल्कुल बेसिक से समझिए कि कभी भी पढ़ने को आपको दोबारा ना पड़े। तो 23 जून सत्रह सौ सत्तावन की जो तिथि है, इस तिथि को आप लोगों ने देखा होगा कि एक युद्ध हुआ था और इस युद्ध का नाम क्या था? इस युद्ध का नाम था प्लासी का युद्ध। इस युद्ध का नाम क्या था? इस युद्ध का नाम प्लासी का युद्ध था ना, याद आ रहा है थोड़ा सा? प्लासी का युद्ध इसका नाम पड़ा था। एक युद्ध आपने देखा, तिथि भी देखी, याद रखिएगा इसको। इसके अलावा आप लोगों ने देखा कि एक तिथि है और ये है 22 अक्टूबर सत्रह ईस्वी की, और यहां पे एक युद्ध हो रहा है और यह युद्ध बक्सर का युद्ध है। कौन सा युद्ध है? बक्सर का युद्ध है। अब मैं ये नहीं बताऊंगा कि इस युद्ध में कौन-कौन था, कैसे इस युद्ध में अंग्रेजों ने सामना किया, कैसे षड्यंत्र किया, रॉबर्ट क्लाइव और भारतीय कैसे कैसे थे, बस थोड़ा सा आपको परिचय बताऊंगा। ये जो प्लासी का युद्ध था, आप लोगों को पता है प्लासी कहाँ है। तो प्लासी के युद्ध में जो बंगाल का गवर्नर है या बंगाल का नवाब है, बंगाल का नवाब कहिए, उसका नाम सिराजुद्दौला है।
उसको रॉबर्ट क्लाइव ने पराजित कर दिया एक षड्यंत्र द्वारा, यानी प्लासी के युद्ध में अंग्रेजों को विजय मिली। जब अंग्रेजों को विजय मिली तो यहाँ पे इससे एक निष्कर्ष ये निकला कि अंग्रेजों ने अब भारत का धन लूटना शुरू कर दिया। ध्यान रखिएगा इस बात का, धन की बात आ गई। लेकिन प्लासी की विजय एक पूर्ण विजय नहीं थी, चूंकि षड्यंत्र के आधार पर अंग्रेजों ने भारतीयों को जीता था या बंगाल के नवाब को जीता था। लेकिन जो बक्सर का युद्ध था यह एक आमने सामने का युद्ध था। इसमें हेक्टर मुनरो ने उत्तर भारत की तीन संयुक्त शक्तियों को पराजित कर दिया। इससे बंगाल में अंग्रेजी सरकार की स्थापना हो गई, पूर्ण रूप से, वास्तविक रूप से स्थापना हो गई। तो एक तरीके से प्लासी के युद्ध में अंग्रेजों ने जो भारत का धन लूटने का प्रयास प्रारंभ किया था, वो धन लूटने की स्थिति अब बक्सर के युद्ध के बाद में और बढ़ जाएगी। लेकिन यहां पे यह बात ध्यान रखिए, जो ईस्ट इंडिया कंपनी है, इस ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना सितंबर 1599 में हुई थी। 1600 ईस्वी में महारानी विक्टोरिया ने इस पर हस्ताक्षर कर दिया था। और एलिजाबेथ ने हस्ताक्षर कर दिया था, एलिजाबेथ प्रथम ने, विक्टोरिया ने नहीं। 1608 में यही कंपनी आई और यहां पे यह युद्ध जीत गई। अब यहां पे आप लोग देखिए कि ये जो कंपनी है ईस्ट इंडिया कंपनी, इसमें बहुत सारे अधिकारी काम कर रहे हैं, बहुत सारे अधिकारी काम कर रहे हैं और बहुत सारे कर्मचारी काम कर रहे हैं। जब भारत को सोने की चुड़िया के रूप में देखा तो भारत का धन ये लोग लूटने लगे, अपने स्वार्थ बस ये भारत का धन लूटने लगे। और धन लूट के ये ईस्ट इंडिया कंपनी को दोनों लोग नहीं दे रहे हैं, ये भी ध्यान रखिएगा। ईस्ट इंडिया कंपनी को नहीं दिया तो अपने पास रखा, और जब यहां से गए तो ब्रिटेन में इस धन को लगाया। और ब्रिटेन में जब ये लोग जाते थे तो वहां पे ये बाबू के नाम से पुकारे जाते थे, और बाबू भ्रष्ट पद का ब्रिटेन में द्योतक था। तो एक तरीके से भारत का धन तो निष्कासित हुआ, लेकिन ये कंपनी के हाथ में नहीं आया, ये इन लोगों के हाथ में आया। दूसरी बात और देखिए, दूसरी बात, ये जो ईस्ट इंडिया कंपनी है, ये ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में क्या कर रही है? युद्ध कर रही है। युद्ध कर रही है यानी भारत में अपना साम्राज्य विस्तार कर रही है। तो इसमें क्या लगेगा? इसमें धन लगेगा या नहीं लगेगा? इसमें अस्त्र शस्त्र लगेगा या नहीं लगेगा? तो एक तरफ से तो कंपनी का धन ये निकल के जा रहा है और दूसरी तरफ यहां पे कंपनी का धन खर्चा हो रहा है, युद्ध में और विस्तार में खर्चा हो रहा है। और ये जो कंपनी के अधिकारी और कर्मचारी हैं, इनको भी कंपनी को वेतन देना पड़ रहा है, भत्ता देना पड़ रहा है।
तो यहाँ पे तीन तरीका हमने बताया कि भारत और कंपनी का धन कैसे जा रहा है बाहर की तरफ, और कंपनी के पास भी नहीं आ रहा है, भारत के पास भी कुछ भी लौट के नहीं आ रहा है। तो ऐसे में भारत तो दिवालिया होने के कगार पे आ गया था, लेकिन कंपनी, क्योंकि 1770 में भारत में बंगाल में एक अकाल पड़ा था, वो आधुनिक भारत का पहला अकाल है। तो बंगाल तो दिवालिया हो गया, लेकिन ईस्ट इंडिया कंपनी भी 1770 ईस्वी में दिवालिया होने के कगार पे आ गई। कब? 1770 ईस्वी में। ध्यान से समझिएगा, इस कॉन्सेप्ट को बहुत ध्यान से समझिएगा। कब? 1770 ईस्वी में ये कंपनी जो है ईस्ट इंडिया कंपनी, ये दिवालिया होने के कगार पे आ गई। तो आप लोग देखते होंगे कि अगर कोई कंपनी दिवालिया होने के कगार पे आ जाती है तो ये किसके पास जाती है? कोई कंपनी अगर दिवालिया होने के कगार पे आती है तो ये किसके पास जाती है, बताइए आप लोग? किसके पास जाती है कंपनी? किसके पास जाती है कंपनी? अगर दिवालिया होने के कगार पे आ जाती है तो किसके पास जाती है? निश्चित रूप से अपने देश की सरकार के पास जाती है। उसी तरीके से ईस्ट इंडिया कंपनी भी अपने देश की सरकार के पास गई। किसके पास गई? अपने देश के सरकार के पास गई। अब देखिए उस समय ब्रिटिश सरकार कितनी चौकन्ना स्थिति में थी, और ये ईस्ट इंडिया कंपनी ब्रिटिश सरकार के पास जाकर इसने क्या किया, इसने एक ऋण मांगा और कहा कि भाई हमारी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं, हमें कुछ ऋण दे दो। सभी कंपनियां ऐसे काम करती हैं, लेकिन अब ये ब्रिटिश सरकार चौकन्ना हो गई। इसने समझा कि भाई आखिर क्या बात है कि अभी अभी ये जो ईस्ट इंडिया कंपनी है इसके पास इतना धन आ रहा था कि पूरे विश्व में ये कंपनी प्रसिद्ध थी, लेकिन 1770 के आसपास में कैसे ये दिवालिया होने के कगार पे आ गई। तो दिवालिया होने के कगार पे 1770 में आई, लेकिन ऋण की अपील ब्रिटिश सरकार के सामने इसने 1772 ईस्वी में किया। सभी तिथियों का ध्यान रखिएगा। तो अब इस समय ब्रिटिश सरकार ने क्या किया, ब्रिटिश सरकार ने ये जो ईस्ट इंडिया कंपनी है इसकी भारत में गतिविधियों की जांच के लिए एक समिति का गठन किया, और इस समिति को प्रवर समिति के नाम से जानते हैं, और इसी प्रवर समिति को हम लोग गुप्त समिति के नाम से भी जानते हैं। जैसे भारत में तमाम सारी संसदीय समितियां होती हैं, कोई प्राक्कलन समिति है, कोई लोक लेखा समिति है, वैसे ये ब्रिटेन में तमाम प्रकार की समितियां होती हैं। प्रवर समिति को ही गुप्त समिति का नाम के नाम से जाना गया, और इस प्रवर समिति का मुखिया एक प्रसिद्ध ब्रिटिश सांसद को बनाया गया, इसका नाम था लॉर्ड नॉर्थ। लॉर्ड नॉर्थ ने क्या किया, भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की सभी गतिविधियों, आंतरिक और बाह्य गतिविधियों की जांच की।
और जांच करने के बाद में यहां पे एक तिथि और आपको बता रहा हूं, मई 1773 ईस्वी में क्या किया, मई 1773 ईस्वी में ब्रिटिश सरकार को इसने कंपनी की गतिविधियों की जांच करके कंपनी को अपनी रिपोर्ट दे दी, नहीं ब्रिटिश सरकार को अपनी रिपोर्ट दे दी। अब ब्रिटिश सरकार ने क्या किया कि मई में ही इसी रिपोर्ट को एक विधेयक के रूप में बना के ब्रिटिश संसद में पेश कर दिया। और जब ब्रिटिश संसद में पेश कर दिया इस लॉर्ड नाथ की रिपोर्ट को, तो कालांतर में इसी को 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के नाम से जाना गया। समझ में आई बात? इसी को 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के नाम से जाना गया। अब बात आती है कि आखिर इसका नाम रेगुलेटिंग एक्ट ही क्यों पड़ा। तो यहां पे एक शब्द देखिए, यहां पे एक शब्द देखिए, यह है रेगुलेटिंग। रेगुलेटिंग, इसमें एक शब्द और छुपा हुआ है, एक भाव इसमें छुपा हुआ है, रेगुलेट। रेगुलेट का मतलब क्या होता है? रेगुलेट का मतलब नियंत्रित होता है। रेगुलेट का मतलब क्या होता है? नियंत्रित होता है। तो नियंत्रित किया जा रहा है, किसको नियंत्रित किया जा रहा है? तो ईस्ट इंडिया कंपनी की गतिविधियों को। East India company short form में यहां पे लिखा जा रहा है, ध्यान दीजिएगा। ईस्ट इंडिया कंपनी को नियंत्रित किया गया, रेगुलेट किया गया, इसीलिए इसका नाम रेगुलेटिंग एक्ट पड़ गया। ठीक, ये भी ध्यान रखिएगा, नहीं तो इस शब्द का मतलब ही नहीं पता चलता, कम से कम 10 साल नहीं पता चलता। ये सही बता रहा हूं मैं कि वास्तव में इस शब्द का मतलब क्या है, हम लोग पढ़ चुके होते हैं खूब। तो आपसे प्रश्न पूछेगा प्रारंभिक परीक्षा में कि ईस्ट इंडिया कंपनी की गतिविधियों को सर्वप्रथम किस संवैधानिक अधिनियम द्वारा नियंत्रित किया गया या नियंत्रित करने का प्रयास किया गया, तो 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट है, ध्यान रखिएगा इसको। अब आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं ये जो 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट है इसमें क्या-क्या प्रावधान है। तो इस 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में कई प्रकार का प्रावधान है। एक तो कंपनी का प्रशासनिक ढांचा क्या है ये भी हम लोग देखेंगे। एक गवर्नर जनरल और उसकी परिषद कैसी है, कैसे कैसे सदस्य हैं इसमें, क्या उनका कार्यकाल है, ये भी हम लोग देखेंगे। और कलकत्ता में इसी के द्वारा एक सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई, चीफ जस्टिस कौन था, सहायक न्यायाधीश कौन थे, ये भी हम लोग देखेंगे। और इस समय कलकत्ता, मद्रास और तीन प्रेसिडेंट और बंबई प्रेसिडेंसी, कुल तीन प्रेसिडेंसियां थी, कैसी थी इसकी व्यवस्था, इसको भी हम लोग देखेंगे।
सबसे पहले आ जाते हैं हम लोग प्रशासनिक ढांचा पर। सबसे पहले हम लोग प्रशासनिक ढांचा समझते हैं। थोड़ा सा प्रशासनिक ढांचा इसको समझ लेते हैं, उसके बाद में सारी जानकारी आपको पीडीएफ से मिलेगी। प्रशासनिक ढांचा ध्यान से समझिएगा आप लोग। किसका प्रशासनिक ढांचा भाई? ईस्ट इंडिया कंपनी का प्रशासनिक ढांचा। तो 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट से पूर्व ईस्ट इंडिया कंपनी का प्रशासनिक ढांचा कैसा था और 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट द्वारा उसमें क्या परिवर्तन किया गया, उसमें क्या परिवर्तन किया गया, इसको भी हम लोग देखेंगे। तो चलिए तैयार हो जाइए। जो ये पक्ष है ये आसानी से समझ में नहीं आता। हम लोग पूरी राज्य व्यवस्था का अध्ययन कर लेते हैं, पूरे भारतीय इतिहास का अध्ययन कर लेते हैं, लेकिन कंपनी के प्रशासनिक ढांचे को हम लोग नहीं समझ पाते। तो यहां पे आप लोग ध्यान दीजिएगा कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी स्थापित हुई तभी से ईस्ट इंडिया कंपनी को नियंत्रित करने के लिए दो संस्थाएं थीं और कोई भी संस्था भारत में नहीं थी। दोनों संस्थाएं इंग्लैंड में थीं। और इसमें से जो पहली संस्था थी, इस संस्था का नाम क्या था? इसमें से जो पहली संस्था थी इसका नाम था स्वत्वधारी मंडल। इसका नाम था स्वत्वधारी मंडल। थोड़ा सा लिख लीजिएगा इसको, स्वत्वधारी मंडल। इसको कोर्ट ऑफ प्रोप्राइटर्स के नाम से जाना गया, कोर्ट ऑफ प्रोप्राइटर्स के नाम से जाना गया। ठीक। इसके अलावा जो दूसरी संस्था थी उसको हम लोग किसके नाम से जानते हैं? उसको हम लोग निदेशक मंडल के नाम से जानते हैं। उसको हम लोग किसके नाम से जानते हैं? निदेशक मंडल के नाम से जानते हैं। इसे हम अंग्रेजी में किस नाम से जानते हैं? कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स के नाम से जानते हैं। कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स के नाम से जानते हैं। ठीक, ध्यान में रखिएगा, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स लिखा है, डायरेक्टर्स। ठीक, तो ये दो संस्थाएं थीं और दोनों संस्थाएं भारत में नहीं थी, दोनों संस्थाएं इंग्लैंड में थीं, यानी दोनों संस्थाएं लंदन में थी। अब दो संस्थाएं तो हम जान गए, लेकिन इन दोनों संस्थाओं का काम क्या था, इन दोनों संस्थाओं का स्वरूप क्या था, इन दोनों संस्थाओं का चरित्र क्या था, ये भी तो हम लोग जानेंगे। तो ये जो स्वत्वधारी मंडल के लोग हैं ये कंपनी के मालिक हैं। ये जो स्वत्वधारी मंडल के लोग हैं ये क्या हैं? ये कंपनी के मालिक हैं। ये कंपनी के मालिक हैं। मालिक का मतलब ये हुआ कि ये कंपनी के शेयर धारक हैं, ये कंपनी के शेयर धारक हैं। कंपनी के निर्माण में इनका शेयर लगा है, इनका रुपया लगा है, इनका पाउंड लगा है। ब्रिटेन की भाषा में अगर हम लोग रुपए की बात करें तो इनका क्या लगा है? पाउंड लगा है। ये कंपनी के मालिक हैं। इसमें जो एलिजाबेथ प्रथम टेलर हैं वो महारानी हैं इस समय ब्रिटेन की। जब कंपनी स्थापना हुई तब की बात कर रहा हूं, 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के समय नहीं, 1600 ईस्वी में।
वो उनका भी यहाँ पे शेयर है ईस्ट इंडिया कंपनी में। एलिजाबेथ प्रथम टेलर का भी शेयर है। अब ये कंपनी के मालिक हैं और ये जो कंपनी के मालिक हैं ये लोग ही क्या करते हैं, ये जो निदेशक मंडल के सदस्य हैं इनकी नियुक्ति करते हैं। तो ये तो कंपनी के मालिक हो गए, यानी सरकार के रूप में ये स्थापित हो गए। और ये कौन से लोग हो गए, ये आप लोग हो गए, ias लोग हो गए, आईपीएस लोग हो गए, ऐसे समझिएगा इसको। और यहां पे कुल कितने ias हैं, यहां पे कुल 24, यानी निदेशक मंडल के सदस्य कुल कितने हैं, 24 सदस्य हैं। और इन्हीं 24 सदस्यों में से एक अध्यक्ष भी होता है, एक उपाध्यक्ष भी होता है। और ये जो संस्था है निदेशक मंडल की, ये ईस्ट इंडिया कंपनी की एग्जीक्यूटिव संस्था है, यानी कार्यकारी संस्था है। मुख्य रूप से भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की गतिविधियों को यही संस्था देखती है। तो मालिक लोग हैं भाई, इन्होंने तो पैसा लगा दिया बस। सारी योजनाओं को, सारे साम्राज्य विस्तार को, सारी गतिविधियों को कौन देखता है? ias वाईएस लोग ही तो देखते हैं ना, आप लोग ही तो देखेंगे। तो ये वही लोग हैं, निदेशक मंडल के सदस्य। कुल 24 सदस्य होते हैं, इसी में से एक अध्यक्ष भी होता है, इसी सदस्य में से, अलग से नहीं, ध्यान रखिएगा। और एक उपाध्यक्ष भी होता है, एक चेयरमैन होता है यानी अध्यक्ष होता है, एक वाइस चेयरमैन भी होता है। और ये भी आप लोग ध्यान रखिएगा, ये जो 24 सदस्य हैं इनका कार्यकाल एक वर्ष का ही होता है, एक वर्ष का ही होता है। प्रति वर्ष 24 सदस्यों की नियुक्ति की जाती है और फिर हटा दिया जाता है, उनका कार्यकाल समाप्त हो जाता है। ये 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के पूर्व की स्थिति है। लेकिन अब थोड़ा सा आप लोगों को यहां पे सतर्क होना है। जब 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट आया तो इन दोनों संस्थाओं में क्या परिवर्तन किया गया, यह ध्यान में रखना है। क्या परिवर्तन किया गया यह आपको ध्यान में रखना है। अब खास बात यहां पे यह है, है कि ये जो सत्ताधारी मंडल के लोग होते थे, जिनका यहां पे 500 पाउंड लगा होता था, 500 पाउंड की राशि लगी होती थी, उनको मत देने का अधिकार होता है और निदेशक मंडल के चुनाव में वो लोग भागीदारी करते थे 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट से पूर्व। लेकिन जब 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट आया तो यह राशि 500 पाउंड से बढ़ाकर कितनी कर दी गई, 1000 पाउंड कर दी गई। इस बात का ध्यान रखिएगा, यह 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट द्वारा परिवर्तन किया गया। यानी जिन लोगों की ईस्ट इंडिया कंपनी में 1000 पाउंड की राशि लगी है वो लोग ही निदेशक मंडल के सदस्यों के चयन में मत दे पाएंगे, अन्य लोग भी नहीं दे पाएंगे।
एक बात तो ये क्लियर हुई। दूसरी बात, अब इसमें परिवर्तन आया निदेशक मंडल में। तो निदेशक मंडल में क्या परिवर्तन आया? निदेशक मंडल में आप लोगों ने देखा कि इनमें 24 सदस्य होते थे, तो 24 सदस्य ही रेगुलर बने रहे। सदस्य आगे पीछे होंगे, मैं आपको बताऊंगा, लेकिन यहां पे अब थोड़ा सा कंसंट्रेट हो जाइए आप लोग। इनका कार्यकाल कितना होता था? एक वर्ष का इनका, इनका कार्यकाल होता था 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट से पूर्व। लेकिन 1773 के रेगुलेटिंग से एक्ट से इनका कार्यकाल एक वर्ष से बढ़ा के चार वर्ष कर दिया गया। इसको नोट करते जाइए, इतना ही नोट करना है बस आपको, और सब पीडीएफ के द्वारा यहां पे मिलेंगी चीजें। वैसे मेरा ये मानना है कि पीडीएफ से ठीक ठाक तरीके से ये चीज समझ में आती, एक एक शब्द जहां पे लिखा जाता है, लेकिन फिर भी आपको आगे सारा पीडीएफ मिलेगा, निश्चिंत रहिए आप लोग। तो कार्यकाल इन 24 सदस्यों का एक वर्ष से बढ़ाकर चार वर्ष कर दिया गया और 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत यह भी स्पष्ट किया गया कि प्रत्येक वर्ष केवल छह सदस्यों की नियुक्ति की जाएगी, यानी एक चौथाई सदस्यों की नियुक्ति की जाएगी। क्योंकि एक चौथाई 24 सदस्यों का कितना हुआ? छह ही तो हुआ, सिक्स ही तो हुआ, यानी एक चौथाई सदस्य इन 24 सदस्यों में अंदर आएंगे और एक चौथाई सदस्य ही पद मुक्त भी होंगे, यह भी ध्यान रखिएगा। यानी 24 सदस्यों में से प्रत्येक वर्ष 6 सदस्यों की एंट्री होगी और 6 सदस्य ही पद मुक्त भी होंगे। यह प्रावधान 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत किया गया। इतनी बात अब पूरी तरीके से आप लोगों को तैयार हो गई हो तो बताइए आगे बढ़े। अगर कोई संशय हो तो आप लोग पूछ सकते हैं, अगर कोई संशय की स्थिति हो तो आप लोग पूछ सकते हैं, बताएं, मैं हूं आपके सामने। अगर कोई संशय हो तो पूछ सकते हैं। हाँ वैष्णव जी बताइए, समरेंद्र बताइए। हम्म, क्लियर है ना? अच्छी बात है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
और अब आप लोग क्या समझ रहे थे? अब देखिए सारी चीजें बिल्कुल यहां पे लिखी गई हैं, एक बार पढ़ लीजिएगा, मजा आ जाएगा वास्तव में। कंपनी का प्रशासनिक ढांचा यही है, प्रशासनिक ढांचा, स्वत्वधारी मंडल और यही है निदेशक मंडल। इस तरीके से किसी भी किताब में आपको जिंदगी में नहीं मिलेगा। सारी बातें जो हमने बताई, सारी बातें एज it is यहां पे लिखी हुई है। ये कंपनी के शेयरधारक थे, ये कंपनी के मालिक थे, ये निदेशक मंडल के सदस्यों का चुनाव करते थे। पाँच सौ, पाँच सौ पाउंड से एक हजार पाउंड कर दिया गया। यहाँ पे चौबीस सदस्य होते थे और ये एक चौथाई सदस्यों की नियुक्ति की जाती थी। ठीक, अब आगे देखिए, अगली जो व्यवस्था हो रही है इस सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट द्वारा, वो कौन सी व्यवस्था है, इसको देखिए और थोड़ा सा समझिए भी। एक बात मैं यहां पे आपको समझाना चाहता हूं। जब रॉबर्ट क्लाइव प्लासी के युद्ध में विजित हुआ था, प्लासी के युद्ध में रॉबर्ट क्लाइव यानी ईस्ट इंडिया कंपनी की विजय हुई थी, तो कंपनी को कई प्रकार से फायदा हुआ था और रॉबर्ट क्लाइव को भी व्यक्तिगत रूप से कई तरीके का फायदा हुआ। एक तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने क्या किया, ईस्ट इंडिया कंपनी ने जो रॉबर्ट क्लाइव था, इस रॉबर्ट क्लाइव को क्या कर दिया, इस रॉबर्ट क्लाइव को एक पद दिया और यह पद था बंगाल के गवर्नर का। ध्यान रखिएगा, गवर्नर जनरल का नहीं, बंगाल के गवर्नर का पद दिया। और इस पद पर ये जो रॉबर्ट क्लाइव स्थापित हुआ, ये सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में स्थापित हो गया। ध्यान रखिएगा, क्लाइव सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में बंगाल का क्या बनता है, गवर्नर बनता है, गवर्नर जनरल नहीं बनता। यही इतना ध्यान रखना है, इसीलिए हमने यहां पे बताया आपको। और ये बंगाल के गवर्नर का पद कब तक चलता है, ये सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी तक चलता है। और बंगाल के गवर्नर के पद पर विद्यमान है सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में वारेन हेस्टिंग्स। वारेन हेस्टिंग्स विद्यमान है बंगाल के गवर्नर के पद पर। लेकिन जो सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में रेगुलेटिंग एक्ट आ गया, तो ये जो बंगाल के गवर्नर का पद था, इस पद का कद बढ़ा दिया गया। जब इसके पद का कद बढ़ जाएगा तो इस पद पर नियुक्त होने वाले व्यक्ति का भी कद बढ़ जाएगा। क्यों?
उसका गौरव बढ़ जाएगा, उसका कद बढ़ जाएगा। अब बंगाल का पहला गवर्नर रॉबर्ट क्लाइव है और बंगाल का अंतिम गवर्नर वारेन हेस्टिंग्स है। गवर्नर की बात कर रहा हूं, लेकिन ये जो 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट आया तो 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट द्वारा ये जो बंगाल का अंतिम गवर्नर है, इसी बंगाल के अंतिम गवर्नर को अब क्या किया गया, गवर्नर जनरल बना दिया गया। इसी को क्या बना दिया गया, इसी को बंगाल का गवर्नर बना दिया गया। इसी को बंगाल का क्या बना दिया गया, बंगाल का गवर्नर जनरल बना दिया गया। गवर्नर नहीं रह गया अब, अब एक गवर्नर जनरल हो गया। अब इसके कद में भी वृद्धि हो गई, इसके पद में भी वृद्धि हो गई। तो बंगाल का गवर्नर जनरल 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट द्वारा कौन बना, ये वारेन हेस्टिंग्स ही बना। और वारेन हेस्टिंग्स बंगाल का अंतिम गवर्नर भी था, ये भी ध्यान रखिएगा। अब बंगाल बहुत बड़ा था, ये जो बंगाल का गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग्स था, ये अकेले बंगाल की प्रशासनिक व्यवस्था को अपने हाथों में नियंत्रित नहीं कर सकता था, रख नहीं सकता था, संचालित नहीं कर सकता था। फिर क्या किया गया, फिर इसकी सहायता के लिए गवर्नर जनरल की एक परिषद की स्थापना की गई, गवर्नर जनरल की एक काउंसिल की स्थापना की गई। ये गवर्नर जनरल की क्या की गई, एक परिषद की स्थापना की गई। इसी वारेन हेस्टिंग्स ने अपनी सहायता के लिए इसकी स्थापना की थी 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत। तो वारेन हेस्टिंग्स की तो नियुक्ति हो गई, ये बंगाल का गवर्नर जनरल अब बन गया, इसके कद में वृद्धि हो गई। लेकिन ये जो गवर्नर जनरल है, इसकी सहायता के लिए चार सदस्यों की एक परिषद बनाई गई। इसमें चार सदस्य हैं। पहले सदस्य का नाम फ्रांसिस है, यानी चार्ल्स फ्रांसिस है, यहां पे लिखा हुआ है चार्ल्स फ्रांसिस। दूसरे सदस्य का नाम क्या है, दूसरे सदस्य का नाम क्लेवरिंग है। तीसरे सदस्य का नाम मानसन है और चौथे सदस्य का नाम बारबल है। यहां पे एक बात आपको ध्यान रखना है कि ये जो फ्रांसिस है और ये जो क्लेवरिंग है और ये जो मानसन है, ये जो तीनों सदस्य हैं, नहीं, ये क्लेवरिंग और ये मानसन और ये ये आ, क्या बोलते हैं, ये मानसन और फ्रांसिस, ये जो तीनों सदस्य हैं, ये तीनों सदस्य इंग्लैंड में थे और इंग्लैंड से चलकर भारत आए और भारत में आके इन्होंने बंगाल के गवर्नर जनरल की परिषद के सदस्य के रूप में अपना कार्यभार ग्रहण किया। लेकिन इसमें जो चौथा सदस्य बारबेल था, ये बारबेल भारत में ही मौजूद था, भारत में ही इसने अपना पदभार गवर्नर जनरल की परिषद के रूप में ग्रहण कर लिया। ठीक, अब अगर ये भारत में है, थोड़ा समझिएगा, अगर ये भारत में इस समय विद्यमान है तो वारेन हेस्टिंग्स की स्थिति से परिचित होगा, निश्चित रूप से परिचित होगा, यानी वारेन हेस्टिंग्स का ये सपोर्टर हो सकता है। इसी परिप्रेक्ष्य में यूपीएससी ने एक बार प्रश्न पूछा कि इन चारों सदस्यों में से कौन वारेन हेस्टिंग्स का सहायक है या सपोर्टर है, तो ये बारबेल वारेन हेस्टिंग्स का सपोर्टर है। और ये जो तीनों सदस्य हैं, तीनों सदस्य इंग्लैंड से चलकर भारत आ रहे हैं और अपने पद को ग्रहण कर रहे हैं। लेकिन इसमें से जो फ्रांसिस है, ये ये फ्रांसिस वारेन हेस्टिंग्स का कहा जाता है कि धुर विरोधी है, यानी बहुत बड़ा विरोधी है वारेन हेस्टिंग्स का। कौन विरोधी है? ये फ्रांसिस। तो धुर विरोधी कौन हुआ? फ्रांसिस। तो धुर समर्थक कौन हो गया? धुर समर्थक हो गया ये वारबेल। अब ये जो गवर्नर जनरल की परिषद है, आपसे प्रश्न पूछा जाएगा कुल कितने सदस्य हैं? चार सदस्य हैं इसमें, फ्रांसिस, क्लेवरिंग, मानसन, बारबेल। याद कीजिए मेरे साथ आप लोग, क्योंकि ये जो नाम है ये थोड़ा सा टफ है, ये इतनी आसानी से याद नहीं होंगे। फ्रांसिस, क्लेवरिंग, मानसन, बारबेल, जैसे मैं बोल रहा हूं वैसे आप लोग भी एक बार बोलिए अपने मन में, देखता हूं कौन कौन बोलता है, तभी ये याद होगा। और जैसे मैं बोल रहा हूं फ्रांसिस, क्लेवरिंग, मानसन, बारबेल, उसी तरीके से क्रम से आप लोग भी बोलिएगा, फ्रांसिस, क्लेवरिंग, मानसन, बारबेल। फिलिप मत बोलिए, फिलिप बोलेंगे गड़बड़ा जाएगा, फ्रांसिस से ही काम चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। फ्रांसिस, क्लेवरिंग, मानसन, बारबेल, सबको तैयार हुआ ये नाम कि नहीं हुआ? बताइए, बताइए पांडे जी, बताइए। इधर भी पांडे जी हैं, कान्हा जी। हाँ सही, अब आप लोगों को तैयार हो गया। फ्रांसिस, क्लेवरिंग, मानसन, बारबेल, ये चार सदस्य थे। समर्थक कौन है? वारबेल। विरोधी कौन है? ये आपका फ्रांसिस। ठीक, किसका विरोधी? वारेन हेस्टिंग्स का विरोधी है। तो ये जो गवर्नर जनरल की परिषद है, इन परिषद के सदस्यों का जो कार्यकाल है वो पांच वर्ष का है। ध्यान रखिएगा कितना इनका कार्यकाल है, ये पांच वर्षों का है। और एक बात और ध्यान रखिएगा, ये जो गवर्नर जनरल की परिषद है ये बहुमत से निर्णय लेती थी, यानी गवर्नर जनरल को लेके इसमें अध्यक्ष को लेके कुल पांच लोग हुए, चार तो ये सदस्य ही हैं और गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग्स तो पांच हुआ। तो यानी कि तीन लोग जिधर मत देंगे किसी भी मुद्दे पर, किसी भी एक तरीके से, जैसे मान लो मद्रास के ऊपर अभियान करना है, आक्रमण करना है, अब चार सदस्यों ने कह दिया हाँ करना है, एक सदस्य अगर खिलाफत में है कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तीन सदस्यों ने कह दिया तब भी आक्रमण कर दिया जाएगा। किसी से संधि करने की बात हुई, तीन सदस्य ने सपोर्ट किया, यानी बहुमत की बात यहां पे रखी गई, ध्यान रखिएगा। बहुमत के आधार पर यह जो परिषद है यह निर्णय लेती थी। तो ये तो आपकी गवर्नर जनरल की परिषद हुई और उससे संबंधित मुख्य मुख्य बातें हुई। अब ये जो 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट है, इस 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट द्वारा एक नवीन प्रावधान या नवीन उपबंध और लाया गया, इसमें जोड़ा गया। एक विशेषता इसमें और रखी गई, और वह विशेषता क्या है? वह विशेषता कलकत्ता के सर्वोच्च न्यायालय से संबंधित है, यानी कलकत्ता के सर्वोच्च न्यायालय या सुप्रीम कोर्ट से संबंधित है। तो 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट द्वारा कलकत्ता में एक सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई। एक प्रश्न आप लोगों से पूछ रहा हूं, ये जो कलकत्ता का सर्वोच्च न्यायालय है इसकी स्थापना कब की गई? सभी लोगों को उत्तर देना है। इसकी स्थापना कब की गई, यह प्रश्न है। कलकत्ता के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई? ए विकल्प में इसका उत्तर है 1773 में इसकी स्थापना की गई। बी विकल्प में इसका उत्तर है 1775 में इसकी स्थापना की गई। सी विकल्प में इसका उत्तर आप लोगों के सामने है 1774 में इसकी स्थापना की गई। डी विकल्प में इसका उत्तर है सत्रह सौ सत्रह सौ अस्सी में इसकी स्थापना की गई। बताइए जल्दी से उत्तर, सभी लोग उत्तर बताएं, कब स्थापना की गई इसकी? किसने बताया भाई सबसे पहले? रंजीत, महेंद्र, सोनिया। अच्छा राघव का, अच्छा राघव 1950। <laughs> बताइए बताइए, बताते जाइए सभी लोग उत्तर, सभी लोगों को उत्तर बताना है।
हाँ, कुछ लोग एक सौ चौहत्तर बता रहे हैं, कुछ लोग एक सौ चौहत्तर बता रहे हैं, कुछ लोग सत्रह सौ चौरासी भी बता रहे हैं। अच्छा, आपने पहले भी बताया था सत्रह सौ चौरासी। अच्छा, सीसेट के लिए क्या करें, आपकी स्थिति खराब है ना। सीसेट के लिए बताऊंगा किसी दिन, एक किताब आपको पढ़नी पड़ेगी, काम आपका खत्म हो जाएगा। और सीसेट तो वैसे पढ़ना नहीं पड़ता, क्यों परेशान है आप लोग? तो यूपीएससी के छात्र हैं, स्टूडेंट हैं, कोई प्राइमरी के थोड़ो ना है। सीसेट तो क्वालिफाई है ना, सीसेट तो क्वालिफाइंग है। चालीस प्रश्न आपने कर दिया, आपका बिल्कुल हो जाएगा, निश्चित रूप से हो जाएगा। छत्तीस प्रश्न भी आप कर देते हैं तो हो जाएगा, उससे कम भी आप सही करते हैं तब भी हो जाएगा, लेकिन क्लियर कट सही होना चाहिए फिर ना, तैंतीस प्रतिशत, चौंतीस प्रतिशत। लेकिन चालीस प्रश्न आप करते हैं तो एक आध दो प्रश्न अगर इधर उधर हुआ, गलत हुआ, तब भी आपका कोई रोक नहीं पाएगा। तो इसका उत्तर आप सभी लोगों ने दिया है यहाँ पे एक तरफ से, और सत्रह सौ चौहत्तर दिया है और सत्रह सौ चौहत्तर ही सही होगा। यानी सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट द्वारा सत्रह सौ चौहत्तर में कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई, कलकत्ता में। अब थोड़ा सा प्रश्न बदलता हूं यहां पे। अब प्रश्न एक और है यहीं पे कि 1935 के अधिनियम द्वारा जो नई दिल्ली यानी न्यू दिल्ली में, नई दिल्ली में एक सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई। 1935 के अधिनियम द्वारा नई दिल्ली में एक सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई, वो एक संघीय न्यायालय था। अभी इसकी सारी बातें आपको बताऊंगा, लेकिन एक प्रश्न से और आपका सामना करवा देते हैं जिससे चीजें थोड़ा सा क्लियर हो जाएं। 1935 के अधिनियम द्वारा उत्तर तो आपको मिल गया। 1935 के अधिनियम द्वारा उन्नीस सौ सैंतीस में नई दिल्ली में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई और उन्नीस सौ सैंतीस में ही इसने कार्य करना प्रारंभ कर दिया था। लेकिन अब देखिए प्रश्न क्या है आप लोगों का, ये उन्नीस सौ सैंतीस के किस महीने में इसने कार्य करना प्रारंभ कर दिया था? नवंबर उन्नीस सौ सैंतीस में प्रारंभ कर दिया था। अब बताइए आप लोग, मतलब अगर एक्सपर्ट चाहे तो आप लोग फंस सकते हैं हर बार। अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतीस में कार्य करना शुरू कर दिया था, अगस्त उन्नीस सौ सैंतीस में काम करना शुरू कर दिया था।
मार्च 1937 में काम करना शुरू कर दिया था। मार्च 1937 में काम करना शुरू कर दिया था। ए विकल्प ये आपका हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया, ये डी विकल्प हो गया। यानी 1935 के अधिनियम द्वारा 1937 में दिल्ली में एक सर्वोच्च न्यायालय या संघीय न्यायालय की स्थापना की गई। उसने किस महीने से कार्य करना प्रारंभ किया था? नवंबर में, अक्टूबर में, अगस्त में या मार्च में? बताइए जल्दी से, बताइए जल्दी से। अच्छा, समरेंद्र नवंबर बता रहे हैं। और कौन बता रहा है? कलेक्टर साहब क्या बता रहे हैं? सी विकल्प बता रहे हैं, अगस्त बता रहे हैं उन्नीस सौ सैंतीस। और प्रेम क्या बता रहे हैं भाई? प्रेम नाम अच्छा है। अंकुल शर्मा सही बता रहे हैं, महेंद्र जी गलत बता रहे हैं। बताइए बताइए सभी लोग बताइए। कुछ लोग छुपे हैं क्या इसमें? कुछ लोग बोलते नहीं हैं, ऐसा क्यों है भाई? हम्म, बोलना ही तो जरूरी है, जब बोलेंगे तो आपको तैयार भी होगा। बोलिए। जैसे रामदयाल बता रहे हैं, गलत बता रहे हैं, क्या हुआ उनको पता तो अभी चल जाएगा। मान लो गलत बताया और मैं कुछ बोलूंगा तो उनको उनको निश्चित रूप से तैयार हो जाएगा, वो कभी नहीं भूलेंगे। लेकिन जो चुप हैं हो सकता है वो भूल जाएं। पांडे जी का लगातार उत्तर गलत आ रहा है सी विकल्प के रूप में। रुक्मिणी शर्मा, विष्णु पांडे उन्नीस सौ सैंतीस, छत्तीस नहीं बेटा, यहाँ पे हमेशा उन्नीस सौ सैंतीस लिखा है, आप उन्नीस सौ छत्तीस क्यों बोल रहे हो भैया बाबू? हम्म, उन्नीस सौ सैंतीस तो दो सौ प्रतिशत क्लियर है, और मंथ भी यहाँ पे जो दिया गया है इसमें से एक होगा। तो क्या होगा इसका उत्तर? बहुत लोगों ने तो खैर बताया है इसमें। अच्छा, बहुत लोगों ने उत्तर बताया है इसमें। इसमें बी विकल्प सही होगा, अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतीस, ध्यान रखिएगा आप।
अक्टूबर 1937 दिल्ली का संघीय न्यायालय काम करना शुरू किया 1935 के अधिनियम द्वारा। अब ये जो दिल्ली का ये सर्वोच्च न्यायालय 1937 में काम करना शुरू कर रहा है ना, वर्तमान में यही सर्वोच्च न्यायालय चल रहा है, यही सर्वोच्च न्यायालय तो है। अब बात आती है कि ये जो सर्वोच्च न्यायालय है दिल्ली का और ये कलकत्ता का जो सर्वोच्च न्यायालय है, इसमें और इसमें अंतर क्या है, तुलना कर लेते हैं एक बार, मजा आ जाएगा। क्यों? तुलनात्मक अध्ययन कर लेते हैं। और तुलनात्मक अध्ययन किस परिप्रेक्ष्य में करेंगे? इसकी कार्य पद्धति के परिप्रेक्ष्य में करेंगे। तो ये तो एक अखिल भारतीय या संघीय न्यायालय है, लेकिन ये संघीय न्यायालय नहीं है। क्यों संघीय न्यायालय नहीं है? क्योंकि इसका जो कार्य क्षेत्र है वो केवल और केवल कलकत्ता तक सीमित है, इसीलिए इसे कलकत्ता का सर्वोच्च न्यायालय कहा गया और इसको भारत का सर्वोच्च न्यायालय कहा गया। इसका कार्य क्षेत्र काफी बड़ा है, इसका केवल कलकत्ता में सीमित है। समझ में आ रही बात ना? दूसरी बात, ये जो सर्वोच्च न्यायालय है, आप लोग देखते होंगे, पढ़ा भी होगा कि सर्वोच्च न्यायालय एक अभिलेखीय न्यायालय। भारत में जो हाई कोर्ट है वो भी अभिलेखीय न्यायालय के रूप में है। तो अभिलेखीय न्यायालय क्या होता है? अभिलेखीय न्यायालय वह न्यायालय होता है जिसके न्याय निर्णय को उसके अधीनस्थ जो न्यायालय हैं वो मानने पर बाध्य हैं और उसके आधार पर निर्णय भी दे सकते हैं। तो अधीनस्थ न्यायालय के रूप में केवल सर्वोच्च न्यायालय और हाई कोर्ट हैं, इंडियन हाई कोर्ट हैं, जबकि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट अभिलेखीय न्यायालय नहीं है। तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के निर्णयों के आधार पर न्याय निर्णय करता है। जैसे आप लोग डिस्ट्रिक्ट कोर्ट कभी गए होंगे तो वहां पे डीजे बोलता है, एडीजे भी बोलता है, फैमिली कोर्ट का जो न्यायाधीश होता है वो भी बोलता है, अरे सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है, मैं उसके खिलाफ कैसे जा सकता हूँ, यानी उसके निर्णय को मानता है। और जो आपका लायर यानी वकील यानी एडवोकेट होता है वो भी कहता है भाई सुप्रीम कोर्ट ने ऐसी बात कही है, देखो ये ये देख लो, कागज रखता है। तो ये अभिलेखीय न्यायालय, लेकिन ये अभिलेखीय न्यायालय नहीं है। इसके बावजूद ये जो कलकत्ता का सर्वोच्च न्यायालय है ये सैनिक न्यायालय भी है और वर्तमान में सैनिक न्यायालय अलग होता है। ये सैनिक मामलों से संबंधित न्याय निर्णय करने की इसको शक्ति मिली हुई है। सैनिक मामलों में नौसेना से संबंधित मामले भी इसके पास हैं। इसके अलावा आप लोग देखोगे तो सिविल जो मामले हैं यानी जो दीवानी के मामले हैं उसके परिप्रेक्ष्य में भी ये न्याय निर्णय करेगा। इसके अलावा जो क्रिमिनल जो क्रिमिनल केस हैं उसके बारे में भी ये न्याय निर्णय करेगा। यानी न्यायिक शक्ति तो कई क्षेत्रों में इसको प्रदान की गई है। हालांकि ये जो सर्वोच्च न्यायालय है, आप लोग देखते होंगे कि सेना के परिप्रेक्ष्य में ये न्याय निर्णय नहीं करता। हमारे यहाँ सैनिक मामलों में एक अलग कोर्ट होती है, आप लोगों ने देखा होगा। तो ये जो न्यायालय है यह एक सीमित न्यायालय है, इसके न्याय अधिकारिता केवल कलकत्ता के लोगों के परिप्रेक्ष्य में है, कलकत्ता के अंग्रेज और भारतीय लोगों के परिप्रेक्ष्य में। ये एक अखिल भारतीय न्यायालय, ये अभिलेख न्यायालय है, ये अभिलेख न्यायालय नहीं है। ये नौसेना और सेना के मामले में भी न्याय निर्णय करता है, ये नहीं करता। ठीक, ये हमने तुलनात्मक अध्ययन कराया। अब आइए कुछ खास बातों को देखते हैं। ये जो कलकत्ता का सर्वोच्च न्यायालय है जिसकी स्थापना 1774 ईस्वी में हुई, इसका मुखिया किसको बनाया गया? जो कलकत्ता का सर्वोच्च न्यायालय है जिसकी स्थापना 1774 ईस्वी में हुई, इसका मुखिया किसको बनाया गया? तो इसका मुखिया बनाया गया किसको? इसका मुखिया एलिजा एम्पे को बनाया गया। एलिजा एम्पे इसका मुखिया है। कौन है भैया इसका मुखिया? एलिजा एम्पे इसका मुखिया है। ध्यान रखिएगा, ये कई बार पूछा जाता है। यानी एलिजा एम्पे को मुख्य न्यायाधीश बनाया गया। इसके अलावा तीन अन्य सहायक न्यायाधीशों की भी नियुक्ति की गई और तीनों अन्य सहायक न्यायाधीशों की नियुक्ति का एक कोड बता रहा हूं, हमेशा बताता हूं आप लोगों को, इसको आप तैयार कर लीजिए, बस आपको ये तीनों न्यायाधीश पता चल जाएंगे। चलिहा, इलाहाबाद चलिहा का हो, ऐसे ही आप लोग बोलते हैं ना, लखनऊ, जयपुर, या चाय पीने चलोगे क्या? ये भोजपुरी भाषा है चलिहा या चलबा, ऐसे बोलते हैं भोजपुरी में लोग ना। तो चा का मतलब यहां पे किससे है? चैम्बर से है। ली का मतलब लिमेस्टर से है, हा का मतलब हाइड से है। और ये तीनों न्यायाधीश ही तो हैं कलकत्ता के, तीनों सहायक न्यायाधीश हैं। चैम्बर हो गया, लिमेस्टर हो गया और हाइड हो गया। चैम्बर, लिमेस्टर और हाइड, ये हमेशा आपको याद रहेगा। और एलिजा एम्पे इसका मुख्य न्यायाधीश है। चैम्बर, लिमेस्टर, हाइड, जैसे वहां पे याद किया था आपने फ्रांसिस क्लेवरिंग मानसन बारबेल, तो यहां पे तो थोड़ा आसान हो गया, यहां पे चैम्बर, लिमेस्टर और हाइड हो गया। ये सहायक न्यायाधीश हैं। ठीक, अब ध्यान रखिएगा, ये जो न्यायाधीश हैं, इन न्यायाधीशों की नियुक्ति ब्रिटिश सम्राट करता था। ब्रिटिश सम्राट या ब्रिटिश महारानी। भाई सम्राट अगर, यानी आदमी अगर कुर्सी पे नहीं बैठा हुआ है तो औरत बैठेगी, जो औरत बैठेगी तो उसे महारानी कहा जाएगा। ठीक, ये भी ध्यान रखिएगा। तो ब्रिटिश सम्राट इसकी नियुक्ति करता था। इस न्यायालय के बाद लंदन में स्थित प्रिवी काउंसिल में भी अपील की जा सकती थी।
अगर इसके न्याय निर्णय पे किसी को विश्वास नहीं होता था या किसी को निर्णय नहीं मिल पाता था तो वो लंदन में प्रेवी काउंसिल स्थित थी और प्रेवी काउंसिल एक न्यायिक संस्था के रूप में विद्यमान थी, उसमें भी लोग अपील कर सकते थे। ठीक, तो ये हो गया आपका कलकत्ता का सर्वोच्च न्यायालय और इसके बारे में विभिन्न बातें हो गई। आगे थोड़ा सा बढ़िए और प्रेसिडेंसी व्यवस्था को देखते हैं, और हम लोग प्रेसिडेंसी व्यवस्था को देखते हैं थोड़ा सा आगे बढ़ के। प्रेसिडेंसी व्यवस्था को भी हम लोग देखते हैं, प्रेसिडेंसी व्यवस्था को देखते हैं। अब प्रेसिडेंसी के परिप्रेक्ष्य में अगर आप लोग देखोगे तो जो 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट है, इस 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के समय भारत में अंग्रेजों की कुल तीन प्रेसिडेंसियां विद्यमान हैं, या तीन मुख्य प्रेसिडेंसियां प्रेसिडेंसियां विद्यमान हैं। और इन तीनों प्रेसिडेंसियों का एक कोड है, आप लोग ध्यान रखिएगा, कलकत्ता, मद्रास, बंबई, के एम बी। ठीक, एक कोड है ना, इसको आप लोग याद रखिएगा, कलकत्ता, मद्रास, बंबई। लेकिन ध्यान रखिएगा कि ये जो कलकत्ता प्रेसिडेंसी है, कई बार इसका नाम बंगाल भी बोल दिया जाता है, यानी बंगाल प्रेसिडेंसी, मद्रास प्रेसिडेंसी और बंबई प्रेसिडेंसी। उस समय जैसे वर्तमान में बंबई को मुंबई कहा जाता है ना, उस समय बंबई ही कहा जाता था। जैसे उस समय कलकत्ता कहा जाता था, लेकिन अब कोलकाता कहा जाता है। तो ये तीन प्रेसिडेंसियां हैं, कलकत्ता, मद्रास और कौन सी प्रेसिडेंसी है, और बंबई प्रेसिडेंसी है। अब ये तीनों प्रेसिडेंसियों की जो प्रशासनिक व्यवस्था है, इसकी प्रशासनिक व्यवस्था कौन चलाता है? तो इसकी प्रशासनिक व्यवस्था एक उप गवर्नर चलाता है। तीनों की जो प्रशासनिक व्यवस्था का संचालन करता है वह एक उप गवर्नर करता है, और तीनों उप गवर्नरों की नियुक्ति निदेशक मंडल के सदस्य करते हैं। लेकिन ये जो तीनों प्रेसिडेंसियां हैं, इसको किसी भी प्रेसिडेंसी पर भारत में किसी भी प्रेसिडेंसी के ऊपर कोई भी अधिकारिता प्राप्त नहीं है, यानी तीनों भारत में स्वतंत्र रूप से अपने अपने कार्यों का संचालन करती हैं।
यानी ये तो थोड़ा सा गड़बड़ हो रहा है कि भाई कलकत्ता भी स्वतंत्र रूप से व्यवहार कर रही है, बंबई भी और मद्रास भी, और कोई किसी की बात को नहीं मान रहा है, और तीनों प्रेसिडेंसियां हैं ईस्ट इंडिया कंपनी की ही। और इस बात को बड़ी गहराई से समझा था लॉर्ड नॉर्थ ने। तो लॉर्ड नॉर्थ ने इन लॉर्ड नॉर्थ ने इन तीनों प्रेसिडेंसियों को आपस में कनेक्ट करने के लिए, आपस में सामंजस्य स्थापित करने के लिए एक व्यवस्था बनाई और उस व्यवस्था के अधीन यह जो कलकत्ता प्रेसिडेंसी है इसको मद्रास प्रेसिडेंसी और बंबई प्रेसिडेंसी पर वरीयता प्रदान की गई। यानी अब कहा गया कि कलकत्ता प्रेसिडेंसी को कलकत्ता प्रेसिडेंसी के अधीन बंगाल व मद्रास प्रेसिडेंसी को कर दिया गया। तो अब सबसे बड़ी प्रेसिडेंसी कौन हो गई? ये कलकत्ता या बंगाल प्रेसिडेंसी हो गई। लेकिन ध्यान रखिएगा इसमें कुछ कमियां अभी विद्यमान हैं, अभी आलोचना या समीक्षा में उसको मैं बताऊंगा आप लोगों को, ठीक। आगे बढ़िए थोड़ा सा। अब कुछ खास बातें हैं। ये जो 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट है, 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट की क्या उपयोगिता है, इसकी का क्या महत्ता है, इसकी क्या खास बात है, आइए हम लोग इसको देखते हैं। तो 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट ने कहीं ना कहीं भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के ऊपर एक तो नियंत्रण स्थापित करने का प्रयास किया और इसमें सफल भी रही ब्रिटिश सरकार। पहली बात तो ये। दूसरी बात, प्रारंभ में हमने आपको बताया कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी भारत में, उसमें भ्रष्टाचार की स्थिति अत्यधिक व्याप्त थी। तो अब क्या हो गया, अब उस भ्रष्टाचार की स्थिति पर क्या लगा, उस भ्रष्टाचार की स्थिति पर अंकुश लगा। और भ्रष्टाचार कौन कर रहा है? कंपनी के अधिकारी और कर्मचारी ही कर रहे हैं, और उस धन को लूट के वो कंपनी को नहीं दे रहे हैं, वो स्वयं के परिप्रेक्ष्य में उसका यूज कर रहे हैं, स्वयं का गौरव बढ़ाने के लिए इंग्लैंड में उसको यूज कर रहे हैं, वहां पे जाके बड़ी बड़ी इमारतों को बनवा रहे हैं। तो ये कंपनी के जो अधिकारी थे और कर्मचारी थे काफी स्वेच्छाचारी हो गए थे, अपने मन से सारा काम करते थे। तो इस स्वेच्छाचारिता पर भी क्या लगाया गया, अंकुश लगाया गया। भ्रष्टाचार और स्वेच्छाचारिता दोनों पे अंकुश लगाया गया। इसके अलावा आप लोग देखेंगे कि ये जो 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट है, ये विधि के विकास में एक तरीके से भारत के परिप्रेक्ष्य में और कंपनी के परिप्रेक्ष्य में, दोनों परिप्रेक्ष्य में मील का पत्थर साबित हुआ और ब्रिटिश सरकार के परिप्रेक्ष्य में भी मील का पत्थर साबित हुआ। तीनों के परिप्रेक्ष्य में मील का पत्थर कैसे साबित हुआ, इसको एक एक करके समझिए आप लोग। सबसे पहले भारत के परिप्रेक्ष्य में, भारत के परिप्रेक्ष्य में 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट मील का पत्थर इसलिए साबित हुआ क्योंकि विधि के विकास के क्षेत्र में भारत में अब क्या हुआ, एक तरीके से दरवाजा खुला। आगे चल के आप लोगों ने देखा होगा कि 1781, 93, 1858 तमाम सारे एक्ट और अधिनियम आए। और कंपनी के परिप्रेक्ष्य में कैसे ये मील का पत्थर रहा? कंपनी के परिप्रेक्ष्य में इसलिए ये मील का पत्थर रहा क्योंकि कंपनी के जो अधिकारी और कर्मचारी थे वो भ्रष्टाचार में लिप्त थे, वो स्वेच्छाचारी हो गए थे, वो कंपनी के अधिकारियों की बात तो सुनते ही नहीं थे, तो उन पर नियंत्रण स्थापित हुआ। जब नियंत्रण स्थापित हुआ तो कंपनी ने भारत में अपना साम्राज्य बढ़ाया और ब्रिटिश संसद या ब्रिटिश राजा कैसे फायदे में आया या ब्रिटिश सरकार कैसे फायदे में आई, उसके लिए कैसे ये मील का पत्थर साबित हुआ? क्योंकि अभी तक ईस्ट इंडिया कंपनी के ऊपर ब्रिटिश सरकार का कोई नियंत्रण नहीं था, लेकिन इस 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी के ऊपर ब्रिटिश सरकार ने नियंत्रण स्थापित करने का प्रयास प्रारंभ कर दिया और पहली बार नियंत्रण स्थापित किया इस रेगुलेटिंग एक्ट के माध्यम से। धीरे धीरे करके पूरी तरीके से अठारह सौ अट्ठावन के अधिनियम द्वारा नियंत्रण स्थापित क्या कर लेती है, खत्म ही कर देती है ब्रिटिश सरकार ईस्ट इंडिया कंपनी को। ठीक, तो ये उपयोगी बातें रही, ये फायदे वाली बातें रही। लेकिन अब ये जो 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट है, आइए इसकी समीक्षा करते हैं, इसकी थोड़ी सी आलोचना करते हैं। ये मुख्य परीक्षा का प्रश्न है, इतना आसान तो नहीं है। तो जो 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट है, समीक्षा का मतलब हुआ कि आखिर 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में कमियां क्या रही। तो यहां पे एक पार्ट आप लोग और लिखिएगा, कमियां क्या रही, यानी इसकी कमियों को देखेंगे। अब जो कमियां हैं वही आलोचना का पक्ष होगा, वही समालोचना या वही समीक्षा का पक्ष होगा। तो एक एक करके आइए इसकी कमियों को देखते हैं, इसकी आलोचना को करते हैं। तो पहली बात तो यह है कि 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में विधि का जो विकास किया गया उसमें अस्पष्टता नहीं थी।
विधि की बात तो की गई, लेकिन जो विधिक अधिकार हैं, चाहे वो सर्वोच्च न्यायालय का अधिकार हो, चाहे वो गवर्नर जनरल की परिषद का अधिकार हो, चाहे वो गवर्नर जनरल का अधिकार हो, चाहे तीनों प्रेसिडेंसियों का अधिकार हो, उनको परिभाषित नहीं किया गया। जब तक किसी चीज को परिभाषित नहीं किया जाएगा तब तक आप कहेंगे नहीं कलकत्ता के सर्वोच्च न्यायालय में तो बहुमत हमारा है, गवर्नर जनरल की परिषद में तो मालिक हम हैं, और जो बंबई प्रेसिडेंसी है, जो मद्रास प्रेसिडेंसी है, वो कहेगी नहीं नहीं हम आपके अधिकार को नहीं मानेंगे, भाई आप कलकत्ता में बैठे हो तो क्या हुआ, कैसे माने, कहां लिखा है भाई कि हम आपकी बातों को माने, वो तो ये बोलेगी ना। और यहां पे केवल परंपरागत रूप से ये कह दिया गया कलकत्ता प्रेसिडेंसी को कि भाई आप सबसे बड़ी प्रेसिडेंसी के रूप में विद्यमान है, आपको अधिकारिता दी जा रही है, लेकिन कैसी अधिकारिता दी जा रही है ये स्पष्ट नहीं हुआ। तो जो ये स्पष्ट नहीं हुआ तो इतिहासकारों ने और इन संस्थाओं के बीच में अब आपस में विवाद यानी कंट्रोवर्सी शुरू हो गई। इसमें आप लोग देखेंगे तो ये पाएंगे कि इस एक्ट द्वारा बंबई, मद्रास और बंगाल के गवर्नरों के बीच शक्ति एवं दायित्व का स्पष्ट खाका नहीं खींचा गया। ये जो तीनों गवर्नर थे, इनकी जो शक्ति थी, इनके जो क्रियाकलाप थे, इनका जो स्वरूप था, उनका स्पष्ट खाका नहीं खींचा गया, यानी शक्तियों को स्पष्ट रूप से परिभाषित नहीं किया गया। तो कौन किसकी शक्ति को मानेगा भाई? फिर क्या होगा? फिर कंट्रोवर्सी होगी, फिर विवाद होगा। इसके अलावा इससे गवर्नर जनरल की परिषद, जो गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग्स है और उनकी उसकी जो परिषद है, बंगाल के गवर्नर जनरल के बीच के अधिकार के क्षेत्र को स्पष्ट नहीं किया गया। यानी गवर्नर जनरल की परिषद में क्या हैसियत है और परिषद की गवर्नर जनरल के अंतर्गत क्या हैसियत है, दोनों का निर्णय आपस में टकराएगा तो फिर किसका निर्णय सर्वोच्च होगा, किसको वरीयता मिलेगी, यह भी स्पष्ट नहीं किया गया। तो ये जो गवर्नर जनरल है और इसकी जो परिषद है, इसमें भी विवाद शुरू हो गया, इसमें भी कंट्रोवर्सी शुरू हो गई, इसमें भी कालांतर में टकराहट को बल मिला। इसके अलावा जो कार्यपालिकीय निर्णय लेने में गवर्नर जनरल को समस्या पैदा हुई। क्यों समस्या पैदा हुई? क्योंकि जो कलकत्ता का सर्वोच्च न्यायालय था, एक मामले में वो आज के सर्वोच्च न्यायालय से और अलग था, जिसको मैंने आपको बताया नहीं, ध्यान से सुनिएगा उसे। जो 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट द्वारा 1774 में कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय स्थापित हुआ था, उसको न्याय निर्णय की शक्ति तो प्रदान ही थी, लेकिन उसको एक शक्ति और प्रदान थी। वो कौन सी शक्ति थी भैया, जरा सोचो आप लोग, आधा मिनट सोचने का मौका दे रहे हैं और बताओ आप लोग।
एक शक्ति और मिली हुई थी कलकत्ता के सर्वोच्च न्यायालय को और मुख्य शक्ति के रूप में है। हो सकता है आप लोग वहां तक चले जाओ, बताइए जरा, सोचिए, ध्यान ले जाइए अपना, आप लोग प्रयास कीजिए, मैं तो बताऊंगा ही आप लोगों को, निश्चिंत रहिए। नहीं, मिलिट्री तो बता दिया ना, सेना का मामला बता दिया, सेना का मामला बता दिया। देखता हूं कौन वीर है आज की क्लास का, कौन धीर है, कौन गंभीर है आज की क्लास का। अरे वाह, ये पी कौन है भाई, ये पी एस आर कौन है ये? तुम्हें तो भाई बहुत सारा नमस्कार हमारी तरफ से। क्या नाम है, नाम बताओ अपना आप। हाँ हाँ, अपना नाम बताओ आप। पी नाम से जो आईडी है, पी एस आर नाम से आईडी है। अच्छा, प्रियांक, अच्छी बात है, प्रियांक या प्रियंका। तो इन्होंने बताया कि जो कल, कलकत्ता का सर्वोच्च न्यायालय था उसके पास विधि बनाने की शक्ति भी थी, न्याय करने की भी शक्ति तो पहले से ही हमने आपको बताया हुआ है। लेकिन वर्तमान में जो भारत का सर्वोच्च न्यायालय है उसके पास विधि बनाने की शक्ति नहीं है। तो विधि कौन बनाता है? विधि संसद बनाती है, और विधि का रखवाला कौन है? सर्वोच्च न्यायालय है। लेकिन उस समय जो कलकत्ता का सर्वोच्च न्यायालय था वो विधि का निर्माण भी करता था और न्याय निर्णय भी करता था, दोनों शक्तियां उसको मिली हुई थी। और दूसरी बात यह थी कि ये जो गवर्नर जनरल और उसकी परिषद थी ये भी विधि बनाने का काम करता था, काम करती थी। तो विधि बनाने का काम दो संस्थाएं करती थी। एक तो यहां पे संस्था कलकत्ता का सर्वोच्च न्यायालय हो गया और एक गवर्नर जनरल की परिषद हो गई, यानी गवर्नर जनरल की काउंसिल हो गई। ये दोनों विधि बनाने का काम कर रही हैं, दोनों कार्यपालिकीय शक्तियां दोनों के पास विद्यमान है, इसके पास भी और इसके पास भी, दोनों विधि का निर्माण कर रही हैं।
कई बार अब इन लोगों, इन संस्थाओं के बीच में ऐसा होगा कि भाई ये कलकत्ता का सर्वोच्च न्यायालय भी विधि बनाने का काम कर रहा है और ये गवर्नर जनरल की परिषद भी, इसको भी कार्यपालिकीय शक्तियां मिली हुई हैं, ये भी विधि बनाने का काम कर रहा है। अब 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में यह स्पष्ट नहीं किया गया कि वास्तव में किसकी विधि सर्वोच्च होगी या सर्वोपरि होगी। तो अब क्या होगा, अब आगे चल के इन दोनों संस्थाओं में विधि बनाने के परिप्रेक्ष्य में कंट्रोवर्सी होगी, आपस में टकराहट होगी। तो ये इसकी एक कमी है, ये एक आलोचना का पक्ष है। आप लोगों ने देखा 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट पूरी तरीके से अब आप लोगों ने पढ़ लिया है। अगर इसमें कुछ भी डाउट हो तो पूछ सकते हैं आप लोग। 1773 का हाँ रेगुलेटिंग एक्ट आपका पूरी तरीके से समाप्त हो गया है। करीब करीब डेढ़ घंटे आप लोगों ने पढ़ा है 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट। सोचिए, आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, एक अधिनियम और पढ़ेंगे, एक्ट ऑफ सेटलमेंट। ठीक, एक्ट ऑफ सेटलमेंट। तो चलिए शुरुआत करते हैं। 1781 का चार्टर एक्ट। अब 1781 के चार्टर एक्ट की जरूरत क्यों पड़ी, तो तुरंत समझिए इसको, ध्यानपूर्वक मेरी तरफ आप लोग देखिएगा और कहीं मत देखिएगा, मेरी तरफ देखिए आप लोग, फिर समझ में आ जाएगा आप लोगों के। अभी आप लोगों ने जो 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट की कमियों को देखा ना, देखा या नहीं देखा, तमाम सारी कमियां उसमें नजर आई। तो उससे कालांतर में भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी और अन्य संस्थाओं के बीच में टकराहट हुई। अब इस टकराहट को ब्रिटिश संसद ने देखा। जब ब्रिटिश संसद ने गहराई से देखा इसको, तो ब्रिटिश संसद ने 1780 में एक ब्रिटिश सांसद था, उसके अधीन एक संसदीय समिति बनाई और उस समिति द्वारा 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में व्याप्त कमियों को दूर करने का प्रयास किया गया। और 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में व्याप्त कमियों को दूर करने का प्रयास किया गया। इसीलिए 1781 ईस्वी में जो एक्ट आया उसको एक्ट ऑफ सेटलमेंट के नाम से जाना गया। क्यों? क्योंकि 1773 की रेगुलेटिंग एक्ट की कमियों को दूर करने का, को सेट करने का प्रयास किया गया। दूसरी बात, ये 1781 का जो एक्ट ऑफ सेटलमेंट है, इसको बंगाल का जुडिकेचर अधिनियम भी कहा जाता है। क्यों?
इसलिए इसे बंगाल का जुडिकेचर अधिनियम कहा जाता है, क्योंकि इस एक्ट के द्वारा जो भी परिवर्तन किया गया वो केवल और केवल बंगाल के परिप्रेक्ष्य में किया गया, बंगाल की संस्थाओं के परिप्रेक्ष्य में किया गया, कलकत्ता की संस्थाओं के परिप्रेक्ष्य में किया गया। उसकी न्यायिक स्थिति, न्यायिक शक्ति केवल बंगाल के अंदर में ही केंद्रित है, इसीलिए बंगाल का जुडिकेचर या बंगाल का विधिक अधिनियम कहा गया इसी सत्रह सौ इक्यासी के एक्ट ऑफ सेटलमेंट को। अब इसमें क्या-क्या किया गया इसको आप लोग देखिए। इसके द्वारा मुख्यतया बंगाल में व्याप्त कमियों को दूर किया गया, इसीलिए इसे बंगाल का जुडिकेचर अधिनियम भी कहा जाता है। इसके द्वारा गवर्नर जनरल इन काउंसिल को सर्वोच्च न्यायालय की अधिकारिता से मुक्त कर दिया गया। पहली बात, जो गवर्नर जनरल और सर्वोच्च न्यायालय में आपस में 1773 के एक्ट द्वारा टकराहट व्याप्त हुई थी, उस टकराहट को इस एक्ट द्वारा दूर करने का प्रयास किया गया। अब जो गवर्नर जनरल और उसकी परिषद है, ध्यान रखिएगा, जो गवर्नर जनरल है उसकी परिषद जो है उसको कलकत्ता के सर्वोच्च न्यायालय के न्याय निर्णय से बाहर कर दिया। अब कलकत्ता का सर्वोच्च न्यायालय गवर्नर जनरल और उसकी परिषद के परिप्रेक्ष्य में न्याय निर्णय का अधिकार अब उसको नहीं मिला है, उसके न्याय निर्णय के अधिकार को छीन लिया गया। कोई हस्तक्षेप अब कलकत्ता का सर्वोच्च न्यायालय इस गवर्नर जनरल और उसकी परिषद के परिप्रेक्ष्य में नहीं करेगा। यानी गवर्नर जनरल और उसकी परिषद और कलकत्ता का जो सर्वोच्च न्यायालय था उसकी शक्तियों को स्पष्ट रूप से रेखांकित कर दिया गया, एक खाका खींच कर दिया गया। तो ये समस्या समाप्त हो गई। और क्या किया गया इसमें, एक बात और ध्यान रखिएगा, यहां पे लिखा है पांच हजार पाउंड, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा, ये एक फैक्ट है। पांच हजार पाउंड, पांच हजार पाउंड से अब कोई भी अधिक का मामला है, पांच हजार, जैसे मान लीजिए कि जो कलकत्ता का सर्वोच्च न्यायालय था, एक हजार, अब जितने भी मामले वैसे देखता था सारे तो आर्थिक मामले ही थे, यानी राजस्व से संबंधित मामले थे या दीवानी से संबंधित मामले थे, क्रिमिनल मामले बहुत कम ही जाते थे क्योंकि कंपनी एक व्यापारिक कंपनी थी। तो सारे मामलों का तो कंपनी का जो कलकत्ता का सर्वोच्च न्यायालय है उसका वो निपटारा करता था। लेकिन अब अगर किसी का ऐसा केस है जो पांच हजार पाउंड से अधिक का केस है, तो वो कलकत्ता के सर्वोच्च न्यायालय में अपील ना करके वो सीधे किसके सामने अपील कर सकता था? ब्रिटिश सम्राट के सामने अपील कर सकता था। और यह अधिकार किसको दिया, यह अधिकार कब दिया गया? 1781 के एक्ट ऑफ सेटलमेंट के द्वारा दिया गया, भारतीयों को और कंपनी को दोनों को। इसके अलावा और क्या किया गया? राजस्व मामले के निपटारे के लिए एक राजस्व मंडल का गठन किया गया। यह बहुत महत्वपूर्ण बात है, आपसे प्रश्न पूछ लेगा कि राजस्व आयोग का गठन किस अधिनियम के द्वारा किया गया सर्वप्रथम, या राजस्व मंडल का गठन सर्वप्रथम किस एक्ट के तहत किया गया? तो राजस्व मंडल का गठन सर्वप्रथम 1781 के एक्ट ऑफ सेटलमेंट के अधीन ही किया गया। इसको ध्यान रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कर लीजिएगा। इसके अलावा कलकत्ता, बंगाल, कलकत्ता या बंगाल, बिहार, उड़ीसा के लिए विधि बनाएगी। कलकत्ता की जो सरकार है, जो कलकत्ता की सरकार है वो स्वयं के लिए भी विधि बनाएगी और बिहार एवं उड़ीसा के लिए भी विधि बनाने का काम करेगी। यानी कलकत्ता की सरकार का मतलब क्या हुआ? कलकत्ता की गवर्नर की जो सरकार है और जो उसकी परिषद है, क्योंकि गवर्नर जनरल और उसकी परिषद को ही तो कार्यपालिकीय शक्तियां मिली हुई हैं, तो वो बंगाल और कलकत्ता के परिप्रेक्ष्य में तो विधि बना ही रही है ऑलरेडी, लेकिन अब वही सरकार इस बिहार के परिप्रेक्ष्य में और इस उड़ीसा के परिप्रेक्ष्य में भी विधि बनाएगी। इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा। दोनों पक्ष में वह विधि बनाने का काम करेगी, दोनों पक्ष में वह विधि बनाने का काम करेगी। ठीक, तो आज की क्लास में हम लोगों ने 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट पढ़ा, 1781 का एक्ट ऑफ सेटलमेंट पढ़ा। इसके बाद में हम लोग आगे बढ़ेंगे और दूसरी क्लास में हम लोग इसके अन्य पक्षों का अध्ययन करेंगे। तो जिस तरीके से ये भारतीय रज्यव्यस्था और शासन का आप लोगों के बीच में एक डेमो क्लास था, इसी तरीके से कल 4 बजे आपको भारतीय इतिहास के परिप्रेक्ष्य में एक डेमो की क्लास मिलेगी और उसके बाद में निरंतर दो दो तीन तीन दिन ये क्लासें आप लोगों के बीच में चलेंगी। 2 दिन भूगोल हम लोग पढ़ेंगे, 2 दिन राज्य व्यवस्था हम लोग पढ़ेंगे, 2 दिन इतिहास रेगुलर हम लोग पढ़ेंगे और एक दिन संडे को हम लोग कला एवं संस्कृति जो छूटा हुआ है उसको हम लोग पढ़ेंगे। लेकिन कल हम लोग इतिहास का अध्ययन करेंगे और इतिहास में मध्यकालीन भारत का अध्ययन करेंगे, क्योंकि मध्यकालीन भारत का आप लोगों ने अभी तक ठीक ठाक तरीके से अध्ययन नहीं किया है। और जो एक यहाँ पे इस संस्था द्वारा एक तरीके से पीटी स्पेशल का बैच प्रारंभ किया गया है, उसमें भी आ, मध्यकालीन भारतीय इतिहास को आप लोगों ने नहीं पढ़ा है। तो कल हम लोग मध्यकालीन भारतीय इतिहास को 4 बजे से पढ़ेंगे और आज 9 बजे से वही प्राचीन भारत के इतिहास की आप लोगों के बीच में क्लास होगी, तो उसका हम लोग अध्ययन करेंगे। ये पीडीएफ भी आप लोगों को मिल जाएगा।
इस पीडीएफ के लिए आप लोग हमारे यहाँ पे ये टेलीग्राम ग्रुप दिया हुआ है, इस टेलीग्राम ग्रुप को आप लोग ज्वाइन कर लें। ये टेलीग्राम ग्रुप हमारा लिंक यहाँ पे है। अगर कुछ भी आप लोगों की समझ में ना आया हो तो चैट द्वारा आप लोग पूछ सकते हैं, कमेंट द्वारा भी आप लोग पूछ सकते हैं। मैं बाद में कमेंट भी हमारी टीम या मैं देख लेता हूं, निश्चिंत रहिए आप लोग, रिप्लाई आप लोगों को मिल ही जाता होगा। Unacademy में कहीं भी कोई भी सब्सक्रिप्शन लेते हैं किसी भी competitive exam में, चाहे वो यूपीएससी का हो, स्टेट कमीशन का हो या अन्य कोई कमीशन हो, आप यहाँ पे सब्सक्रिप्शन लेते हैं या आपका कोई नज़दीकी सब्सक्रिप्शन लेता है तो हमारे रेफरल कोड SANJEEV का प्रयोग करें। इससे आपको कहीं भी किसी भी फीस में 10% की छूट मिलेगी। तो अगर कोई डाउट हो आप लोग तो पूछिए जल्दी से, अगर कोई डाउट हो तो आप लोग पूछिए, बताइए। हाँ, ज्योग्राफी की क्लास मंडे से शुरू हो जाएगी आप लोगों के बीच में, मंडे ट्यूसडे दो दिन। पॉलिटी की क्लास भी दो दिन और दो दिन इतिहास की क्लास। रेगुलर रेगुलर हम लोग पढ़ेंगे, कोई गैप नहीं होगा। अच्छा चलिए, इकोनॉमी इकोनॉमी और जो अन्य पक्ष बचा हुआ है, हाँ उसकी भी क्लास होगी, आप लोग निश्चिंत रहिए। ठीक, तो चलिए आज की क्लास फिर समाप्त करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं नौ बजे आज ही आप लोगों को। बहुत बहुत शुक्रिया आपको, थैंक यू।